नमस्ते दोस्तों दोस्तों प्रस्तुत है राग दरबारी का अगला भाग भाग नंबर सात। छत के ऊपर एक कमरा था जो हमेशा संयुक्त परिवार की पाठ्यपुस्तक जैसा खुला पड़ा रहता था। कोने में रखी हुई मुगदरों की जोड़ी इस बात का ऐलान करती थी कि सरकारी तौर पर यह कमरा बद्री पहलवान का है। वैसे परिवार के दूसरे प्राणी भी कमरे का अपने अपने ढंग से प्रयोग करते थे। घर की महिलाएँ कांच और मिट्टी के बर्तनों में ढेरों अचार भरकर छत पर धूप में रखती थी और शाम होते होते कमरे में जमा कर देती थी। यही हाल छत पर सूखने वाले कपड़ों का भी था। कमरे के आर पार एक रस्सी लटकती थी, जिस पर शाम के वक्त लंगोट और चोलियाँ, अंगोछे और पेटीकोट साथ साथ झूलते नज़र आते थे। वैद्य जी के दवाखाने की अनावश्यक शीशियाँ भी कमरे की एक अलमारी में जमा थी। प्रायः सभी शीशियाँ खाली थी। उन पर चिपके हुए सचित्र विज्ञापन इस्तेमाल के पहले शीर्षक पर एक अर्धमानव की तस्वीर से और इस्तेमाल के बाद शीर्षक के अंतर्गत एक ऐसे आदमी की तस्वीर से जिसकी मूछें ऐठी हुई हैं, लंगोट कसा हुआ है और परिणामतः स्वास्थ्य बहुत अच्छा है। पता चलता था कि ये वही शीशियाँ हैं जो हज़ारों इंसानों को शेर के मानिंद बना देती हैं। ये दूसरी बात है कि वे अपने गुसलखाने और शयन कक्ष में ही कमर लपलपाते हुए शेर की तरह घुमा करते हैं। बाहर बकरी के बकरी बने रहते हैं। एक साहित्य है जो गुप्त कहलाता है, जो भारत में अंग्रेज़ी राज जैसी पुस्तकों से भी ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि उसका छापना उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले तो जुर्म था ही, आज भी जुर्म है, जो बहुत सी दफ्तरी बातों की तरह गुप्त होकर भी गुप्त नहीं रहता। जो आहार निंद्रा भय आदि में फंसे हुए आदमियों की ज़िंदगी में एक बड़े सुखद लिटरेरी सप्लीमेंट का काम करता है और जो विशिष्ट साहित्य और जन साहित्य की बनावटी श्रेणियों को लांघ कर व्यापक रूप से सबके हृदयों में प्रतिष्ठित है। वैसे उसमें कोई खास बात नहीं होती, सिर्फ़ यही बताया जाता है कि किसी आदमी ने किसी आदमी या किसी औरत के साथ किसी तरह से क्या बर्ताव किया, यानी उसमें सुमित्रा नंदन पंत की दार्शनिक भाषा में कहा जाए तो मानव मानव के चिरंतन संबंधों का वर्णन होता है। इस कमरे का प्रयोग ऐसे साहित्य के अध्ययन के लिए भी होता था और वह अध्ययन ज़ाहिर है। परिवार में अकेले विद्यार्थी होने के नाते रूपन बाबू ही करते थे। रूपन बाबू कमरे का प्रयोग और कामों के लिए भी करते थे। जिस सुख के लिए दूसरे लोगों को रोटी के टुकड़े, पेड़ की छांव, कविता, शराब की सुराही, प्रेमिका आदि उम्र खयामी पदार्थों की ज़रूरत होती है, वह सुख रूपन बाबू इस कमरे में अपने आप ही खींच लेते थे।
परिवार के सभी लोगों में शांतिपूर्ण सह अस्तित्व का नारा बुलंद करने वाले इस कमरे को देखकर लोगों के मन में स्थानीय संस्कृति के लिए श्रद्धा पैदा हो सकती थी। इसे देख लेने पर कोई भी समाजशास्त्री ये नहीं कह सकता था कि पूर्वी गोलार्ध में संयुक्त परिवार की व्यवस्था को कहीं कोई खतरा है। यही कमरा रंगनाथ को रहने के लिए दिया गया था। उसे यहाँ चार पाँच महीने रहना था। वैद्य जी ने ठीक ही बताया था। एमए करते करते किसी भी सामान्य विद्यार्थी की तरह वह कमज़ोर पड़ गया था। उसे बुखार रहने लगा था। किसी भी सामान्य हिंदुस्तानी की तरह उसने डॉक्टरी चिकित्सा में विश्वास न रहते हुए भी डॉक्टरी दवा खाई थी। उससे वह अभी बिल्कुल ठीक नहीं हो पाया था। किसी भी सामान्य शहराती की तरह उसकी भी आस्था थी कि शहर की दवा और देहात की हवा बराबर होती है, इसलिए वह यहाँ रहने के लिए चला आया था। किसी भी सामान्य मूर्ख की तरह उसने एमए करने के बाद तत्काल नौकरी न मिलने के कारण रिसर्च शुरू कर दी थी। पर किसी भी सामान्य बुद्धिमान की तरह वह जानता था कि रिसर्च करने के लिए विश्वविद्यालय में रहना और नित्य प्रति पुस्तकालय में बैठना ज़रूरी नहीं है। इसीलिए उसने सोचा था कि कुछ दिन वह गाँव में रहकर आराम करेगा, तंदुरुस्ती बनाएगा, अध्ययन करेगा, ज़रूरत पड़ने पर शहर जाकर किताबों की अदला बदली कर आएगा और वैद्य जी को हर स्टेज पर शिष्ट भाषा में यह कहने का मौका देगा कि काश हमारे नवयुवक निकम्मे ना होते तो हम बुजुर्गों को ये जिम्मेदारियाँ ना उठानी पड़ती। ऊपर का कमरा काफ़ी बड़ा था और उसके एक हिस्से पर रंगनाथ ने आते ही अपना व्यक्तिवाद फैला दिया था। उसकी सफाई करा के एक चारपाई स्थायी रूप से डाल दी गई थी। उस पर एक स्थायी बिस्तर पड़ गया था। पास के अलमारी में उसकी किताबें लग गई थी और उसमें जेबी जासूस या गुप्त साहित्य के प्रवेश का निषेध कर दिया गया था। वहीं एक छोटी सी मेज और कुर्सी भी कॉलेज से मंगाकर लगा दी गई थी। चारपाई के पास ही दीवार में एक खिड़की थी जो खुलने पर बागों और खेतों का दृश्य पेश करती थी। यह दृश्य रंगनाथ की ज़िंदगी को कवित्वमय बनाने के लिए काम आता था और वहाँ उसे सचमुच ही कभी कभी लगता था कि उसके सामने न जाने कितने वर्ड्सवर्थ, कितने रॉबर्ट फ्रॉस्ट, कितने गुरु भक्त सिंह एक ऑर्केस्ट्रा बजा रहे हैं और उनके पीछे अनगिनत आंचलिक कथाकार मुँह में तुरही लगाए, सांस फुलाए खड़े हुए हैं। रूपन बाबू कहीं से कुछ ईंट रोड़ा उठा लाए थे और उसे जोड़ गांठ कर उन्होंने एक रेडियो जैसा तैयार कर दिया था। कमरे के ऊपर बांसों और आसपास के पेड़ों के सहारे उन्होंने लंबे लंबे तार दौड़ा दिए थे, जिससे लगता था कि वहाँ एशिया का सबसे बड़ा ट्रांसमिशन सेंटर है। पर अंदर का रेडियो एक हेडफोन के सहारे ही सुना जा सकता था।
जिसे कान पर चिपकाकर रंगनाथ कभी कभी स्थानीय खबरें और वैष्णव संतों के शोकपूर्ण भजन सुन लेता था और इत्मीनान कर लेता था कि ऑल इंडिया रेडियो अब भी वैसा ही है जैसा कि पिछले दिनों में था। और हजार गालियाँ खाकर भी वह बेहया अपने पुराने ढर्रे से टस से मस नहीं हुआ है। रंगनाथ का कार्यक्रम वैद्य जी की सलाह से बना था। बहुत सवेरे उठना, उठकर सोचना कि कल का खाया हजम हो चुका है। तांबे के लोटे में रखा हुआ ठंडा पानी पीना, दूर तक टहलने निकल जाना, नित्य कर्म, क्योंकि संसार में वही एक कर्म नित्य है, बाकी अनित्य है। टहलते हुए लौटना, चंक्रमणम हितम, मुँह हाथ धोना, लकड़ी चबाना और उसी क्रम में लगे हाथ दांत साफ करना, गुनगुने पानी से कुल्ले करना, व्यायाम करना, दूध पीना, अध्ययन करना, दोपहर को भोजन करना, विश्राम, अध्ययन, सायंकाल टहलने जाना, लौटकर फिर साधारण व्यायाम, बादाम मनक्के आदि के द्रव्य का प्रयोग, अध्ययन, भोजन, अध्ययन, शयन। रंगनाथ ने इस पूरे कार्यक्रम को ईमानदारी से अपना लिया था। इसमें सिर्फ इतना संशोधन हुआ था कि अध्ययन की जगह वैद्य जी की बैठक में गंजों की सोहबत ने ले ली थी। चूँकि इससे रंगनाथ के वीर्य की प्रतिरक्षा को कोई खतरा नहीं था और कुल मिलाकर उसके पूरे दैनिक कार्यक्रम पर कोई असर नहीं पड़ता था, इसलिए वैद्य जी को इस संशोधन में कोई ऐतराज़ ना था, बल्कि एक तरह से वे इसे पसंद करते थे कि एक पढ़ा लिखा आदमी उनके पास बैठा रहता है और हर बाहरी आदमी के सामने परिचय कराने के लिए हर समय तैयार मिलता है। कुछ दिनों में ही रंगनाथ को शिवपालगंज के बारे में ऐसा लगने लगा कि महाभारत की तरह जो कहीं नहीं है वह यहाँ है और जो यहाँ नहीं है वह कहीं नहीं है। उसे जान पड़ा कि हम भारतवासी एक हैं और हर जगह हमारी बुद्धि एक सी है। उसने देखा कि जिसकी प्रशंसा में सभी मशहूर अखबार पहले पृष्ठ से ही मोटे मोटे अक्षरों में चिल्लाना शुरू करते हैं, जिसके सहारे बड़े बड़े निगम, आयोग और प्रशासन उठते हैं, गिरते हैं, घिसटते हैं, वही दांवपेच और पैंतरेबाजी की अखिल भारतीय प्रतिभा यहाँ कच्चे माल के रूप में इफरात से फैली पड़ी है। ऐसा सोचते ही भारत की सांस्कृतिक एकता में उसकी आस्था और भी मजबूत हो गई। पर कमजोरी सिर्फ एक बात को लेकर थी। उसने देखा था कि शहरों में वाद विवाद का एक नया रूप पुरानी और नई पीढ़ी को लेकर उजागर हो रहा है। उसके पीछे पुरानी पीढ़ी का यह विश्वास था कि हम बुद्धिमान हैं और हमारे बुद्धिमान हो चुकने के बाद दुनिया से बुद्धि नाम का तत्व खत्म हो गया है और नई पीढ़ी के लिए उसका एक कतरा भी नहीं बचा है।
वहीं पर नई पीढ़ी की ये आस्था थी कि पुरानी पीढ़ी जड़ थी, थोड़े से खुश हो जाती थी और अपने और समाज के प्रति ईमानदार ना थी, जबकि हम चेतन हैं, किसी भी हालत में खुश नहीं होते और अपने प्रति ईमानदार हैं और समाज के प्रति कुछ नहीं है, क्योंकि समाज कुछ नहीं है। यह वाद विवाद खास तौर से साहित्य और कला के क्षेत्र में ही चल रहा था, क्योंकि औरों के मुकाबले वाद विवाद के लिए साहित्य और कला के क्षेत्र ही ज़्यादा से ज़्यादा फैलावदार और कम से कम हानिकारक हैं। पिछली पीढ़ी के मन में अगली पीढ़ी को मूर्ख और अगली के मन में पिछली को जोकर समझने का चलन वहाँ इतना बढ़ गया था कि अगर क्षेत्र साहित्य या कला का ना होता तो अब तक गृह युद्ध हो चुका होता। रंगनाथ कुछ दिन तक समझता रहा कि शिवपालगंज में अभी तक ऐसे पीढ़ी संघर्ष का उदय नहीं हुआ है, पर एक दिन उसका भ्रम दूर हो गया। उसने देख लिया कि यहाँ भी उसी तरह संघर्ष है। वह समझ गया कि यहाँ की राजनीति इस पहलू से भी कमज़ोर नहीं है। बात एक चौदह साल के लड़के को लेकर चली थी। एक शाम बैठक में किसी आदमी ने शिवपालगंज के उस लड़के का जीवन चरित्र बताना शुरू किया। उससे प्रकट हुआ कि लड़के में बदमाश बनने की क्षमता कुछ इस तरह से पनपी थी कि बड़े बड़े मनोवैज्ञानिक और समाज वैज्ञानिक भी उसे प्रभु का चमत्कार मानने को मजबूर हो गए थे। सुना जाता है कि अमेरिका से पढ़कर लौटे हुए कई विद्वानों ने उस लड़के के बारे में छानबीन की। उन्होंने टूटे हुए परिवार, बुरी सोहबत, खराब वातावरण, अपराधशील वंश परंपरा आदि रटी रटाई किताबी थ्योरियों को उस पर खपाना चाहा, पर लड़के ने खपने से इनकार कर दिया और बाद में वे विद्वान इसी नतीजे पर पहुँचे कि हो न हो, यह प्रभु का चमत्कार है। वास्तव में इससे इन विद्वानों की अयोग्यता नहीं, अपने देश की योग्यता ही प्रमाणित होती है, जो आजकल अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, राजनीति विज्ञान, मनोविज्ञान आदि के क्षेत्र में ऐसी ऐसी व्यवहारिक समस्याएँ चुटकियों में पैदा कर सकता है कि अमेरिका में कीमती कागजों पर छपी हुई किताबों के बेशकीमती सिद्धांत पोच साबित होने लगते हैं और उनका हल निकालने के लिए बड़े बड़े भारतीय विद्वानों को घबरा कर फिर अमेरिका की ओर ही भागना पड़ता है। इस लड़के की केस हिस्ट्री ने भी कुछ ऐसा तहलका मचाया था कि एक बहुत बड़े विद्वान ने अपनी अगली अमेरिका यात्रा में उसका समाधान ढूँढने की प्रतिज्ञा कर डाली थी।
लड़का शिवपालगंज के इतिहास में अचानक ही दो तीन साल के लिए उदित हुआ, चमका और फिर पुलिस के झापड़, वकीलों के व्याख्यान और मजिस्ट्रेट की सजा को निसंग भाव से हजम करता हुआ बाल अपराधियों के जेल के इतिहास का एक अंग बन गया। वहीं पता चला कि उस लड़के का व्यक्तिगत चरित्र देश के विद्वानों के लिए समस्या बना हुआ है और उसे सुलझाने के लिए भारतवर्ष और अमेरिका की मित्रता का सहारा लिया जाने वाला है। यह बात शिवपालगंज में आते आते लोक कथा बन गई थी और तब से वहाँ उस लड़के का लीला स्मरण बड़े अभिमान के साथ किया जाने लगा था। रंगनाथ को बताया गया कि वह लड़का दस साल की उम्र में ही इतना तेज दौड़ने लगा था कि पंद्रह साल के लड़के भी उसे पकड़ नहीं पाते थे। ग्यारह साल की उम्र में वह रेल में बिना टिकट चलने और टिकट चेकर को धता देने में उस्ताद हो गया था। एक साल बाद वह मुसाफिरों के देखते देखते उनका सामान कुछ इस तरह से गायब करने लगा, जैसे लोकल अनेस्थीसिया देकर होशियार सर्जन ऑपरेशन कर डालते हैं और मेज पर लेटे हुए आदमी को पता ही नहीं चलता कि शरीर का एक हिस्सा कहाँ चला गया। इस तरह की चोरी में उसकी ख्याति सबसे ज़्यादा इस आधार पर हुई कि वह कभी पकड़ा नहीं गया। बाद में चौदह वर्ष की अवस्था में जब वह पकड़ा गया तो पता चला कि वह ऊपर का शीशा तोड़कर दरवाजे की भीतरी सिटकनी खोलने की कला में दक्ष हो चुका है। बंगलों में चोरियाँ करता है और चोरियाँ भी रोशनदान से नहीं, बल्कि उपर्युक्त तरकीब से दरवाज़ा खोलकर भले आदमियों की तरह कायदे के रास्ते मकान में घुसकर करता है। इस लड़के की प्रशंसा करते करते किसी आदमी ने बहरामपुर चोटा का भी ज़िक्र किया, जो किसी ज़माने में उस क्षेत्र में ऐतिहासिक महत्व का चोर माना जाता था। पर उसका नाम सुनते ही एक लड़के ने बड़े ज़ोर शोर से विरोध किया और बतर्ज विधानसभा की स्पीचों के बिना किसी तर्क के सिर्फ़ आवाज़ ऊँची करके साबित करने की कोशिश की कि बहराम चोटा भी कोई चोटा था। रामस्वरूप ने बारह साल की उम्र में जितना उठाकर फेंक दिया, वह बहराम चोटा के जन्म भर भी हिलाए न हिलेगा। रंगनाथ को इस बातचीत में पीढ़ी संघर्ष की झलक दिख पड़ी। उसने शनिचर से पूछा, क्या आजकल के चोटे सचमुच ही ऐसे तीस मारखा हैं? पहले भी तो एक से एक खतरनाक चोटे हुआ करते थे। शनिचर उस उम्र का था जिसे नई पीढ़ी वाले पुरानी के साथ और पुरानी पीढ़ी वाले नई के साथ लगाते हैं। और आयु को लेकर पीढ़ियों में वैज्ञानिक विभाजन न होने के कारण जिसे दोनों वर्ग अपने से अलग समझते हैं। इसी कारण उसके ऊपर किसी भी पीढ़ी का समर्थन करने की मजबूरी न थी। साहित्य और कला के सैकड़ों अर्धप्रौढ़ आलोचकों की तरह सिर हिलाकर अपनी राय देने से कतराते हुए वह बोला, भैया रंगनाथ, पहले के लोगों का हाल न पूछो। यही ठाकुर दूरबीन सिंह थे।
मैंने उनके दिन भी देखे हैं, पर आजकल के लोंडों के भी हाल न पूछो। आज से लगभग तीस साल पहले, जब आज की पीढ़ी पैदा नहीं हुई थी और हुई भी थी तो यशस्वी रहे हे प्रभु, हे मुरारे, चिरंजीव रानी व राजा हमारे, या खुदाया जॉर्ज पंजुम की हिफाजत कर हिफाजत कर का कोरस गाने के लिए हुई थी। शिवपालगंज के सबसे प्रमुख गंझा का नाम ठाकुर दूरबीन सिंह था। उनके माँ बाप ने उनके नाम के साथ दूरबीन लगाकर शायद चाहा था कि उनका लड़का हर काम वैज्ञानिक ढंग से करे। बड़े होकर उन्होंने ऐसा ही किया भी। जिस चीज़ में उन्होंने दिलचस्पी दिखाई, उसे बुनियाद से पकड़ा। उन्हें अंग्रेज़ी कानून कभी अच्छा नहीं लगा। इसलिए जब महात्मा गांधी सिर्फ़ नमक कानून तोड़ने के लिए दांडी यात्रा की तैयारी कर रहे थे, उन दिनों दूरबीन सिंह ने इंडियन पैनल कोड की सभी दफाओं को एक एक करके तोड़ने का बुनियादी काम शुरू कर दिया था। स्वभाव से वे बड़े परोपकारी थे। परोपकार एक व्यक्तिवादी धर्म है और उसके बारे में हर व्यक्ति की अपनी अपनी धारणा होती है। कोई चींटियों को आटा खिलाता है, कोई अविवाहित प्रौढ़ाओं का मानसिक स्वास्थ्य ठीक रखने के लिए अपने मत्थे पर प्रेम करने के लिए हमेशा तैयार की तख्ती लगाकर घूमता है। कोई किसी को सीधे रिश्वत न लेनी पड़े, इसलिए रिश्वत देने वाले से खुद संपर्क स्थापित करके दोनों पक्षों के बीच दिन रात दौड़ धूप करता रहता है। ये सब परोपकार संबंधी व्यक्तिगत धारणाएँ हैं और दूरबीन सिंह की भी परोपकार के विषय में अपनी धारणा थी। वे कमज़ोर आदमियों की रक्षा करने के लिए हमेशा व्याकुल रहते थे। इसलिए लड़ाई भिड़ाई के हर मौके पर वे बिना बुलाए पहुँच जाते थे और कमज़ोर की तरफ़ से लाठी चला दिया करते थे। उन शांतिपूर्ण दिनों में ये सब बातें बंधी दर से चलती थी और सारे इलाके में मशहूर था कि शहर में जैसे बाबू जयराम प्रसाद वकील मारपीट के मुकदमे में खड़े होने के लिए पचास रुपया हर पेशी पर लेते हैं, उसी तरह दूरबीन सिंह भी मुकदमे के पहले वाली मारपीट के लिए पचास रुपया लेते हैं। बड़ी लड़ाइयों में जहाँ आदमी जमा करने पड़ते, यह रकम प्रति व्यक्ति के हिसाब से बढ़ती जाती थी, पर उसकी भी दरें निश्चित थी और उसमें कोई धोखेबाजी नहीं थी। उनके आदमियों को गोश्त और शराब भी देनी पड़ती थी, पर वे स्वयं इन मौक़ों पर गोश्त नहीं खाते थे और शराब नहीं पीते थे। इससे उनका पेट हल्का और दिमाग साफ रहता था, जो कि युद्ध के समय बड़ी ही वांछनीय स्थिति है। और चूँकि गोश्त और शराब देखकर भी नहीं कहने वाला आदमी सदाचारी कहलाता है, इसीलिए वे सदाचारी कहलाते थे। दूरबीन सिंह की एक विशेषता यह भी थी कि वे सेंध नहीं लगाते थे। वे दीवारें फांदने के उस्ताद थे और कहीं भी आसानी से पोल जंप के चैंपियन हो सकते थे। शुरू में रुपए की कमी होने पर वे कभी कभी दीवार फांदने का काम करते थे।
बाद में वे ऐसा काम सिर्फ़ कभी कभी अपने नए चेलों को व्यवहारिक प्रशिक्षण देने की नीयत से ही करने लगे थे। यह वह जमाना था जब चोर चोर थे और डाकू डाकू। चोर घर में सिर्फ़ चोरी करने के लिए घुसते थे और एक पाँच साल का बच्चा भी पैर फटफटा दे तो वे जिस सेंध से अंदर आए थे, उसी से विनम्रतापूर्वक बाहर निकल जाते थे। डाकुओं की दिलचस्पी मारपीट में ज़्यादा होती थी, माल लूटने में कम। इस परिप्रेक्ष्य में दूरबीन सिंह ने अपने इलाके में चोरी करते समय घर में जग जग जाने वालों को पीटने का चलन चलाया और यह तरीका उनके समसामयिक चोरों में बड़ा ही लोकप्रिय हो गया। इस तरह दूरबीन सिंह ने चोरों और डकैतों के बीच के फासले को कम करने का एक बुनियादी काम किया और उनकी पद्धतियाँ मेथडोलॉजी में क्रांतिकारी परिवर्तन किए। पर वक्त की बात, शिवपालगंज में जो बात भी वक्त के खिलाफ पड़ती थी, वक्त की बात हो जाती थी। यही ठाकुर दूरबीन सिंह अपने नशेबाज भतीजे का एक जोरदार तमाचा बुढ़ापे में खाकर कुएँ की जगत से नीचे गिर गए। उनकी रीढ़ टूट गई। कुछ दिनों तक कोने में रखी हुई अपनी लाठी को देख देख कर दूरबीन सिंह अपने भतीजे के मुँह में उसे ठूंस देने का संकल्प करते रहे और अंत में लाठी और भतीजे के मुँह को यथावत छोड़कर वे शिवपालगंज की मिट्टी को वीरविहीन बनाते हुए वीरगति को प्राप्त हुए, यानी टे हो गए। सनीचर ने दूरबीन सिंह के विषय में अपना संस्मरण सुनाया। भैया रंगनाथ, अंधेरी रात थी और मैं भोलूपुर के तिवारियों के बाग के बीच से आ रहा था। तब हमारा भी बचपना था और हम बाघ बकरी को एक निगाह से देखते थे। देह में ऐसा जोश था कि हवा में डंडा मारते और पत्ता भी खड़क जाए तो छिटक कर माँ की गाली देते थे। तो अंधेरी रात थी और हम हाथ में डंडा लिए सटासट चले आ रहे थे। तभी एक पेड़ के पीछे से किसी ने कहा, खबरदार! हमने समझा कि कोई जिन आ गया। उनके सामने तो लाठी डंडा सभी बेकार। मैंने लाल लंगोट वाले का ध्यान किया, पर भैया, लाल लंगोट वाला तो तभी काम देगा जब भूत प्रेत जिन्न से मुचहटा हो। यहाँ पेड़ के पीछे से एक काला कलूटा गठी देह का जवान निकलकर मेरे सामने आया और बोला, जो कुछ हो चुपचाप रख दो, धोती कुर्ता भी उतार दो। मैंने मारने को डंडा ताना तो क्या देखा कि चारों तरफ़ से पाँच छह आदमी घेरा डाले हुए हैं। सब बड़ी बड़ी लाठियाँ और भाले लिए हुए हैं। हमने भी कहा कि चलो शनिचर, तुम्हारी भी जोड़ बाकी, आज से फिस।
डंडा मेरा तना का तना रह गया, चलाने की हिम्मत ना पड़ी। एक बोला, तान के रह क्यों गया, चलाता क्यों नहीं, असल बाप की औलाद हो तो चला दे डंडा। बड़ा गुस्सा लगा, पर भैया मैं जब गुस्से में बोला तो रोना आ गया। मैंने कहा, जान न लो, माल ले लो। दूसरे ने कहा, साले की अधेला भर की जान, उसके लिए सियार जैसा फे फे कर रहा है, इतना माल छोड़ दे रहा है, अच्छी बात है, धर दे सब माल। बस भैया, एक झोला था, उसमें सत्तू था, एक बढ़िया मुरादाबादी लोटा था, मामा के घर से मिला था, फर्स्ट क्लास सूत की डोरी। लोटा क्या था, बिल्कुल बाल्टी था, कुएँ से दो सेर पानी खींचता था। पूड़ियाँ थी असली घी की। तब ये वनस्पति साला कहाँ चला था। सब उन्होंने गिनकर धरा लिया। फिर धोती उतरवाई, टेंट में एक रुपया था, उसे भी छीन लिया। कुर्ता और लंगोटा पहने हुए जब मैं खड़ा हो गया तो एक ने कहा, आप मुंह में ताला लगाए चुपचाप अपने घर चले जाओ, चू भर किया तो इसी बाग में खोद कर गाड़ दूंगा। मैं चलने को हुआ तो एक ने पूछा, कहाँ रहता है? मैंने कहा, गंजहा हूँ। फिर न पूछो भैया, सब लुटेरे खड़े खड़े मुंह तकने लगे। किसी एक ने मुझसे शिवपालगंज के मुखिया का नाम पूछा, दूसरे ने लंबरदार का, तीसरे ने दूरबीन सिंह को जानते हो? मैंने कहा, दूरबीन सिंह की तरफ से लाठी भी चलाने जा चुका हूँ। जब रंगपुर में जमावड़ा हुआ था, सुलह न होती तो हजारों लोग वहीं खेत हो जाते। दूरबीन सिंह को गांव के रिश्ते काका कहता हूँ। बस राम राम सीताराम, जैसे काले आदमियों में कोई गोरा फौजी पहुंच गया हो। भगदड़ मच गई। कोई मेरी धोती वापस ला रहा है, कोई कुर्ता, एक ने जूता दिया, एक ने मेरे हाथ में झोला पकड़ाया, एक मेरे सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। बोला, तुम्हारी दो पूड़ियाँ खा ली हैं, इनके दाम ले लो, पर दूरबीन सिंह से न बताना कि हमने तुम्हें घेरा था, चाहे कुछ पैसा ले लो और कहो तो पेट फाड़कर पूड़ी निकाल दूं। हमें क्या पता कि भैया तुम गंजा हो। फिर तो सब हमारे गांव के पास के ताल तक पहुंचाने आए। बहुत रिरियाते रहे। मैंने भी समझाकर उनके आंसू पोंछ दिए। कहा कि जब तुम घर के आदमी निकले तो फिर पूड़ी खाने का क्या अफसोस, लो दो एक और खाओ। वह आदमी भागा, कहा, दादा हमने भर पाया, हमें क्या पता था कि तुम गंजा हो, बस दादा दूरबीन सिंह से ना कहना। हमने कहा, घर चलो, पानी पत्ता करके जाना, भूखे हो तो भोजन भाव कर लेना। पर उन्होंने कहा, दादा अब हमें जाने दो, तुम भी जाकर सोओ, कल सवेरे तक ये सब भूल जाना, किसी से कहना नहीं।
सो भैया, मैं घर आकर पड़ रहा। सवेरा होते ही मैंने दूरबीन सिंह के जाकर पैर पकड़े कि काका, तुम्हारे नाम में लाल लंगोट वाले का ज़ोर बोल रहा है, तुम्हारा नाम लेकर जान बचा पाया हूँ। दूरबीन सिंह ने पाँव खींच लिए, बोले, जा सनीचरा, कोई फिक्र नहीं, जब तक मैं हूँ, अंधेरे उजेले में जहाँ मन हो वहाँ घुमा कर, किसी का डर नहीं है। सांप बिच्छू तू खुद ही निपटा ले, बाकी को हमारे लिए छोड़ दे। यहाँ शनिचर सांस खींचकर चुप हो गया। रंगनाथ समझ गया कि घटिया कहानी लेखकों की तरह मुख्य बात पर आते आते वह हवा बाँध रहा है। उसने पूछा, फिर तो जब तक दूरबीन सिंह थे गंझा लोगों के ठाठ करते रहे होंगे? तब रूपन बाबू बोले, उन्होंने रंगनाथ की जानकारी में पहली बार एक साहित्यिक बात कही, सांस भरकर कहा कि पुरुष बली नहीं होत है कि समय होत बलवान, कि भिल्लन लूटी गोपिका कि वही अर्जुन वही बाण। रंगनाथ ने पूछा, क्या हो गया रूपन बाबू, क्या शिवपालगंज से कोई तुम्हारी गोपिका ही लूट ले गया? रूपन बाबू ने कहा, शनिचर दूसरा वाला किस्सा भी सुना दो। शनिचर ने दूसरा अध्याय शुरू किया। भैया, लठैती का काम कोई असेंबली का काम तो है नहीं। असेंबली में जितने ही बूढ़े होते जाओ, जितनी ही अकल सठियाती जाए, उतनी ही तरक्की होती है। यही हरनाम सिंह को देखो, चलने को उठते हैं तो लगता है कि गिरकर मर जाएँगे, पर दिन पर दिन वहाँ उनकी पूछ बढ़ रही है। यहाँ लठैती में कल्ले के जोर की बात है, जब तक चले तब तक चले, जब नहीं चले तब हलाल हो गए। अभी पाँच छः साल हुए होंगे, मैं कार्तिक के नहान के लिए गंगा घाट गया था। लौटते लौटते रात हो गई। यही भोलूपुर के पास रात हुई, बढ़िया चटक चांदनी। बाग के भीतर हम मौज में आ गए तो एक चौबोलो गाने लगे। तब भी किसी ने पीछे से पीठ पर दाएँ से लाठी मारी। न राम राम न दुआ सलाम, एकदम से लाठी मार दी। अब भैया चौबोला तो जहाँ का तहाँ छूटा, झोला बीस हाथ पर जाकर गिरा, डंडा अलग छिटक गया। मैं चिल्लाने को हुआ कि तीन चार आदमी ऊपर आ गए। एक ने मुँह दबाकर कहा, चुप बे साले, गर्दन ऐंठ दूँगा। मैंने तड़फड़ाकर उठने की कोशिश की, पर भैया अचकचे में कोई गामा पहलवान पर लाठी छोड़ दे तो वहीं लौट जाएगा, हमारी क्या बिसात। वहीं मुँह बंद किए पड़े रहे। थोड़ी देर में हाथ पांव जोड़ता रहा, इशारा करके कहा कि मैं चिल्लाऊँगा नहीं। तब कहीं उन्होंने मुँह से कपड़ा निकाला। एक ने मुझसे पूछा, रुपया कहाँ है? मैंने कहा, बापू जो कुछ है इसी झोले में है। झोले में डेढ़ रुपये की रेजगारी थी। एक लुटेरे ने उसे हाथ में खनखना कर कहा, लंगोटा खोलकर दिखाओगे?
मैंने कहा, बापू, लंगोटा न खुलवाओ, उसके नीचे कुछ नहीं है, नंगा हो जाऊँगा। बस भैया, वे बिगड़े। उन्होंने समझा कि मैं मज़ाक कर रहा हूँ। फिर तो उन्होंने देह पर से सभी कुछ उतरवा कर तलाशी ली। गांजा भाँग की खोज में पुलिस वाले भी ऐसी तलाशी नहीं करते। जब कुछ नहीं निकला तो उनमें से एक ने मेरे पीछे एक लात मारी और कहा कि अब चुपचाप मुँह बंद किए नाक के सामने चले जाओ और अपने दरबे में घुस जाओ। अब तक मेरी बोली लौट आई थी। मैंने कहा, बापू, तुम लोगों ने हमारी जान छोड़ दी, ये ठीक ही किया है। माल ले लिया तो ले लिया, उसकी फिक्र नहीं। हम भी तुमको बता दें कि तुम नमक से नमक खा रहे हो। तुम हो सरकार के तो हम भी हैं दरबार के। वे लोग मेरे पास सिमट आए, पूछने लगे, कौन हो तुम, कहाँ रहते हो, किसके साथ हो? मैंने कहा, मैं गंझा हूँ, ठाकुर दूरबीन सिंह के साथ रहता आया हूँ। फिर न पूछो भैया रंगनाथ। सब ठिल्ले मार मार कर हंसने लगे। एक ने मेरा हाथ पकड़कर अपनी ओर खींचा। मैं सोच भी नहीं पाया था कि वह क्या करने जा रहा है और उसने एक लंगड़ी मारकर मुझे वहीं चित कर दिया। मैं फिर देह से घास फूस झाड़कर खड़ा हुआ। एक लुटेरे ने, जो नई उम्र का सजीला जवान था, कहा, यह दूरबीन सिंह किस चिड़िया का नाम है? सब फिर ठी ठी करके उसी तरह हंसने लगे। मैंने कहा, दूरबीन सिंह को नहीं जानते बापू? क्या बाहर से आए हो? यहाँ दस कोस के इर्द गिर्द कोई गंझा लोगों को नहीं टोकता। दूरबीन सिंह के गाँव वालों को सभी छोड़कर चलते हैं। मगर बापू, तुम नहीं मानते तो ले जाओ मेरा झोला, कोई बात नहीं। लुटेरे फिर ठीठी करने लगे। एक बोला, मैं जानता हूँ, अब दूरबीन सिंह के दिन लद गए। ये जितने पुराने लोग थे, थोड़ी लठैती दिखाकर तीस मारखा बन जाते थे। इनके दूरबीन सिंह लाठी चलाकर दो चार दीवारें फांदकर बहादुर बन गए। अब बाँस के सहारे दीवारें फांदना तो स्कूलों तक में सिखा देते हैं। एक लुटेरा बोला, लाठी चलाना भी तो सिखाते हैं, मैंने खुद वहीं लाठी चलाना सीखा था। पहले वाला नौजवान बोला, तो यही दूरबीन सिंह बड़े नामवर हो गए, तमच्चा तक तो साले के पास है नहीं, चले हैं जागीरदारी फैलाने। एक दूसरा लुटेरा हाथ में चोर बत्ती लिए खड़ा था। जेब से उसने एक तमचा निकाला, कहा, देख लो बेटा, यही है छह गोली वाला हथियार, देसी कारतूस तमच्चा नहीं, असली विलायती। कहते कहते उसने तमच्चे की नली हमारी छाती पर ठोंक दी। कहता रहा, जाकर बता देना अपने बाप को, अंधों में काना राजा बनने के दिन लद गए, अब वे पड़े पड़े खटिया पर रोते रहें। कभी अंधेरे उजेले में दिख गए तो खोपड़ी का गुद्दा निकल जाएगा। समझ गए बेटा फकीरे दास।
इसके बाद भैया मैं अपने को रोक ना पाया। देह में इतना जोश बढ़ा कि डंडा तक वहीं फेंक कर बड़े ज़ोर से हिरन की तरह भागा। मेरे पीछे उन लोगों ने फिर ठहाका लगाया। एक चिल्लाकर बोला, मार साले दूरबीन सिंह को, खड़ा तो रह, अभी मारते मारते दूरबीन बनाए देता हूँ। मगर भैया, भागने में कोई हमारा आज तक मुकाबला नहीं कर पाया। यहाँ स्कूल कॉलेज में लड़कों को सीटी बजा बजा कर भागना सिखाते हैं। हम बिना सीखे ही ऐसा भाग के दिखा दें कि खरगोश तक खड़ा खड़ा पछताता रहे। तो भैया, गाली वाली उन्होंने बहुत दी, पर हमें वे पकड़ नहीं पाए। किसी तरह से मैं घर पहुँचा। दूरबीन सिंह के दिन जब तक गिर गए थे, पुलिस भी भीतर ही भीतर उनके खिलाफ रहने लगी थी। दूसरे दिन हमारा मन बहुत बुलबुलाया, पर हमने ये बात उनसे कही नहीं। कह देते तो दूरबीन काका उसी की ठेस में टे बोल जाते। रूपन बाबू दुखी चेहरे को वजनी झोले की तरह लटकाए बैठे थे। सांस खींचकर बोले अच्छा ही होता, तब टे हो जाते तो भतीजे के हाथ से तो ना मरते। भाग नंबर आठ। शिवपालगंज गाँव था, पर वह शहर के नज़दीक और सड़क के किनारे था। इसलिए बड़े बड़े नेताओं और अफसरों को वहाँ तक आने में कोई सैद्धांतिक ऐतराज़ नहीं हो सकता था। कुओं के अलावा वहाँ कुछ हैंडपंप भी लगे थे, इसलिए बाहर से आने वाले बड़े लोग प्यास लगने पर अपनी जान को खतरे में डाले बिना वहाँ का पानी पी सकते थे। खाने का भी सुविधा था। वहाँ के छोटे मोटे अफसरों में कोई न कोई ऐसा निकल ही आता था जिसके ठाट बाट देखकर वहाँ वाले उसे परले सिरे का बेईमान समझते। पर जिसे देखकर वे बाहरी लोग आपस में कहते, कितना तमीज़दार है, बहुत बड़े खानदान का लड़का है, देखो न इसे चीको साहब की लड़की भी आई है। इसलिए भूख लगने पर अपनी ईमानदारी को खतरे में डाले बिना वे लोग वहाँ खाना खा भी सकते थे। कारण जो भी रहा हो, उस मौसम में शिवपालगंज में जननायकों और जनसेवकों का आना जाना बड़े ज़ोर शोर से शुरू हुआ था। उन सबको शिवपालगंज के विकास की चिंता थी और नतीजा यह होता था कि वे लेक्चर देते थे। वे लेक्चर गंजों के लिए विशेष रूप से दिलचस्प थे, क्योंकि इसमें प्रायः शुरू से ही वक्ता श्रोता को और श्रोता वक्ता को बेवकूफ़ मानकर चलता था, जो कि बातचीत के उद्देश्य से गंजों के लिए आदर्श परिस्थिति थी। फिर भी लेक्चर इतने ज़्यादा होते थे कि दिलचस्पी के बावजूद लोगों को अपच हो सकता था। लेक्चर का मज़ा तो तब है जब सुनने वाले भी समझें कि यह बकवास कर रहा है और बोलने वाला भी समझे कि मैं बकवास कर रहा हूँ।
पर कुछ लेक्चर देने वाले इतनी गंभीरता से चलते कि सुनने वालों को कभी कभी लगता था, यह आदमी अपने कथन के प्रति सचमुच ही ईमानदार है। ऐसा संदेह होते ही लेक्चर गाढ़ा और फीका बन जाता था और उसका असर श्रोताओं के हाजमे के बहुत खिलाफ पड़ता है। ये सब देखकर गंजों ने अपनी अपनी तंदुरुस्ती के अनुसार लेक्चर ग्रहण करने का समय चुन लिया था। कोई सवेरे खाना खाने के पहले लेक्चर लेता, कोई दोपहर को खाने के बाद। ज़्यादातर लोग लेक्चर की सबसे बड़ी मात्रा दिन के तीसरे पहर ऊँघने और शाम को जागने के बीच में लेते थे। उन दिनों गाँव में लेक्चर का मुख्य विषय खेती था। इसका यह अर्थ कदापि नहीं कि पहले कुछ और था। वास्तव में पिछले कई सालों से गाँव वालों को फुसलाकर बताया जा रहा था कि भारतवर्ष खेतीहर देश है। गाँव वाले इस बात का विरोध नहीं करते थे, पर प्रत्येक वक्ता शुरू से ही यह मानकर चलता था कि गाँव वाले इस बात का विरोध करेंगे। इसीलिए वे एक के बाद दूसरा तर्क ढूंढकर लाते थे और यह साबित करने में लगे रहते थे कि भारतवर्ष एक खेतीहर देश है। इसके बाद वे यह बताते थे कि खेती की उन्नति ही देश की उन्नति है। फिर आगे की बात बताने के पहले ही प्राय दोपहर के खाने का वक्त हो जाता और वह तमीज़दार लड़का जो बड़े संपन्न घराने की औलाद हुआ करता था और जिसको चीको साहब की लड़की ब्याही रहा करती थी, वक्ता की पीठ का कपड़ा खींच खींच कर इशारे से बताने लगता कि चाचा जी, खाना तैयार है। कभी कभी कुछ वक्तागण आगे की बात भी बता ले जाते थे और तब मालूम होता कि उनकी आगे की और पीछे की बात में कोई फ़र्क नहीं था, क्योंकि घूम फिर कर बात यही रहती थी कि भारत एक खेतीहर देश है। तुम खेतीहर हो, तुमको अच्छी खेती करनी चाहिए, अधिक अन्न उपजाना चाहिए। प्रत्येक वक्ता इसी संदेह में गिरफ्तार रहता था कि काश्तकार अधिक अन्न नहीं पैदा करना चाहते। लेक्चरों की कमी विज्ञापनों से पूरी की जाती थी और एक तरह से शिवपालगंज में दीवारों पर चिपके या लिखे हुए विज्ञापन वहाँ की समस्याओं और उनके समाधानों का सच्चा परिचय देते थे। मिसाल के लिए समस्या थी कि भारतवर्ष एक खेतीहर देश है और किसान बदमाशी के कारण अधिक अन्न नहीं उपजाते। इसका समाधान यह था कि किसानों के आगे लेक्चर दिया जाए और उन्हें अच्छी अच्छी तस्वीरें दिखाई जाएँ। उनके द्वारा उन्हें बताया जाए कि तुम अगर अपने लिए अन्न नहीं पैदा करना चाहते तो देश के लिए करो। इसी से जगह जगह पोस्टर चिपके हुए थे जो काश्तकारों से देश के लिए अधिक अन्न पैदा कराना चाहते थे। लेक्चरों और तस्वीरों का मिला जुला असर काश्तकारों पर बड़े ज़ोर से पड़ता था और भोले से भोला काश्तकार भी मानने लगता था कि हो न हो इसके पीछे भी कोई चाल है।
शिवपालगंज में उन दिनों एक ऐसा विज्ञापन खास तौर से मशहूर हो रहा था, जिसमें एक तंदुरुस्त काश्तकार सिर पर अंगोछा बांधे, कानों में बालियाँ लटकाए और बदन पर मिर्जई पहने गेहूँ की ऊँची फ़सल को हंसिए से काट रहा था। एक औरत उसके पीछे खड़ी हुई, अपने आप से बहुत खुश, कृषि विभाग के अफसरों वाली हँसी हंस रही थी। नीचे और ऊपर अंग्रेज़ी और हिंदी अक्षरों में लिखा था, अधिक अन्न उपजाऊ। मिर्जई और बाली वाले काश्तकारों में जो अंग्रेज़ी के विद्वान थे, उन्हें अंग्रेज़ी इबारत से और जो हिंदी के विद्वान थे, उन्हें हिंदी से परास्त करने की बात सोची गई थी। और जो दो में से एक भी भाषा नहीं जानते थे, वे भी कम से कम आदमी और औरत को तो पहचानते ही थे। उनसे आशा की जाती थी कि आदमी के पीछे हंसती हुई औरत की तस्वीर देखते ही वे उसकी ओर पीठ फेर कर दीवानों की तरह अधिक अन्न उपजाना शुरू कर देंगे। यह तस्वीर शिवपालगंज में आजकल कई जगह चर्चा का विषय बनी थी, क्योंकि यहाँ वालों की निगाह में ये तस्वीर वाले आदमी की शक्ल कुछ कुछ बद्री पहलवान से मिलती थी। औरत की शक्ल के बारे में गहरा मतभेद था। वह गाँव की देहाती लड़कियों में से किसकी थी, यह अभी तक तय नहीं हो पाया था। वैसे सबसे ज़्यादा ज़ोर शोर वाले विज्ञापन खेती के लिए नहीं, मलेरिया के बारे में थे। जगह जगह मकानों की दीवारों पर गेरू से लिखा गया था कि मलेरिया को ख़त्म करने में हमारी मदद करो, मच्छरों को समाप्त हो जाने दो। यहाँ भी ये मानकर चला गया था कि किसान गाय भैंस की तरह मच्छर भी पालने को उत्सुक हैं और उन्हें मारने के पहले किसानों का हृदय परिवर्तन करना पड़ेगा। हृदय परिवर्तन के लिए रोब की ज़रूरत है, रोब के लिए अंग्रेज़ी की ज़रूरत है। इस भारतीय तर्क पद्धति के हिसाब से मच्छर मारने और मलेरिया उन्मूलन में सहायता करने की सभी अपीलें प्राय अंग्रेज़ी में लिखी गई थी। इसीलिए प्राय सभी लोगों ने इनको कविता के रूप में नहीं, चित्रकला के रूप में स्वीकार किया था और गेरू से दीवार रंगने वालों को मनमानी अंग्रेज़ी लिखने की छूट दे दी थी। दीवारें रंगती जाती थी, मच्छर मरते जाते थे, कुत्ते भूखा करते थे, लोग अपनी राह चलते रहते थे। एक विज्ञापन भोले भाले ढंग से बताया जाता था कि हमें पैसा बचाना चाहिए। पैसा बचाने की बात गाँव वालों को उनके पूर्वज मरने से पहले ही बता गए थे और लगभग प्रत्येक आदमी को अच्छी तरह मालूम थी। इसमें सिर्फ़ इतनी नवीनता थी कि यहाँ भी देश का ज़िक्र था। कहीं कहीं इशारा किया गया था कि अगर तुम अपने लिए पैसा नहीं बचा सकते तो देश के लिए बचाओ।
बात बहुत ठीक थी, क्योंकि सेठ साहूकार बड़े बड़े ओहदेदार, वकील, डॉक्टर, ये सब तो अपने लिए पैसा बचा ही रहे थे। इसलिए छोटे छोटे किसानों को देश के लिए पैसा बचाने में क्या ऐतराज़ हो सकता था? सभी इस बात के सिद्धांत रूप में सहमत थे कि पैसा बचाना चाहिए। पैसा बचाकर किस तरह कहाँ जमा किया जाएगा, ये बातें भी विज्ञापनों और लेक्चरों में साफ तौर से बताई गई थी और लोगों को उनसे भी कोई आपत्ति ना थी। सिर्फ लोगों को यही नहीं बताया गया था कि कुछ बचाने के लिए पहले तुम्हारी मेहनत के एवज में तुम्हें कितना पैसा मिलना चाहिए। पैसे की बचत का सवाल आमदनी और खर्च से जुड़ा हुआ है। इस छोटी सी बात को छोड़कर बाकी सभी बातों पर इन विज्ञापनों में विचार कर लिया गया था और लोगों ने इनको इस भाव से स्वीकार कर लिया था कि ये बेचारे दीवार पर चुपचाप चिपके हुए हैं, न दाना मांगते हैं न चारा, न कुछ लेते हैं न देते हैं, चलो इन तस्वीरों को छेड़ो नहीं। पर रंगनाथ को जिन विज्ञापनों ने अपनी ओर खींचा वे पब्लिक सेक्टर के विज्ञापन ना थे, प्राइवेट सेक्टर की देन थे। उनसे प्रकट होने वाली बातें कुछ इस प्रकार थी। उस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा व्यापक रोग दाद है। एक ऐसी दवा है जिसको दाद पर लगाया जाए तो उसे जड़ से आराम पहुँचता है। मुँह से खाया जाए तो खांसी जुकाम दूर होता है। बताशे में डालकर पानी से निगल लिया जाए तो हैजे में लाभ पहुंचाता है। ऐसी दवा दुनिया में कहीं नहीं पाई जाती। उसके आविष्कारक अब भी जिंदा हैं। यह विलायत वालों की शरारत है कि उन्हें आज तक नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। इस देश में और भी बड़े बड़े डॉक्टर हैं जिनको नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। एक कस्बा जहानाबाद में रहते हैं और चूँकि वहाँ बिजली आ चुकी है, इसलिए वे नामर्दी का इलाज बिजली से करते हैं। अब नामर्दों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। एक दूसरे डॉक्टर जो कम से कम भारतवर्ष भर में तो मशहूर हैं ही, बिना ऑपरेशन के अंडवृद्धि का इलाज करते हैं। और यह बात शिवपालगंज में किसी भी दीवार पर तारकोल के हरफ में लिखी हुई पाई जा सकती है। वैसे बहुत से विज्ञापन बच्चों में सूखा रोग, आँखों की बीमारी और पेचिश आदि से भी संबंध है, पर असली रोग संख्या में कुल तीन ही हैं, दाद, अंडवृद्धि और नामर्दी। और इनके इलाज की तरकीब शिवपालगंज के लड़के अक्सर ज्ञान पा लेने के बाद ही दीवारों पर अंकित लेखों के सहारे जानना शुरू कर देते हैं।
विज्ञापनों की इस भीड़ में वैद्य जी का विज्ञापन नवयुवकों के लिए आशा का संदेश अपना अलग व्यक्तित्व रखता था। वह दीवारों पर लिखे नामर्दी का बिजली से इलाज जैसे अश्लील लेखों के मुकाबले में नहीं आता था। वह छोटे छोटे नुक्कड़ों, दुकानों और सरकारी इमारतों पर जिनके पास पेशाब करना और जिन पर विज्ञापन चिपकाना मना था, टीन की खूबसूरत तख्तियों पर लाल हरे अक्षरों में प्रकट होता था और सिर्फ़ इतना कहता था, नवयुवकों के लिए आशा का संदेश। नीचे वैद्य जी का नाम था और उनसे मिलने की सलाह थी। एक दिन रंगनाथ ने देखा, रोगों की चिकित्सा में एक नया आयाम जुड़ रहा है। सवेरे से ही कुछ लोग एक दीवार पर बड़े बड़े अक्षरों में लिख रहे हैं, बवासीर। शिवपालगंज की उन्नति का लक्षण था। बवासीर के चार आदमकद अक्षर चिल्लाकर कह रहे थे कि यहाँ पेचिस का युग समाप्त हो रहा है। मुलायम तबीयत, दफ्तर की कुर्सी, शिष्टतापूर्ण रहन सहन चौबीस घंटे चलने वाले खान पान और हल्के परिश्रम का युग धीरे धीरे संक्रमण कर रहा है और आधुनिकता के प्रतीक जैसी बवासीर सर्वव्यापी नामर्दी का मुकाबला करने के लिए मैदान में आ रही है। शाम तक वह दैत्याकार विज्ञापन एक दीवार पर रंग बिरंगी छाप छोड़ चुका था और दूर दूर तक ऐलान करने लगा था, बवासीर का शर्तिया इलाज। देखते देखते चार छः दिन में ही सारा जमाना बवासीर और उसके शर्तिया इलाज के नीचे दब गया। हर जगह वही विज्ञापन चमकने लगा। रंगनाथ को सबसे बड़ा अचंभा तब हुआ जब उसने देखा वही विज्ञापन एक दैनिक समाचार पत्र में आ गया है। यह समाचार पत्र रोज दस बजे दिन तक शहर से शिवपालगंज आता था और लोगों को बताने में सहायक होता था कि स्कूटर और ट्रक कहाँ भिड़ा। अब्बासी नामक कथित गुंडे ने इरशाद नामक कथित सब्ज़ी फरोश पर कथित छुरी से कहाँ कथित रूप से वार किया। रंगनाथ ने देखा कि उस दिन अखबार के पहले पृष्ठ का एक बहुत बड़ा हिस्सा काले रंग में रंगा हुआ था और उस पर बड़े बड़े सफ़ेद अक्षरों में चमक रहा है, बवासीर। अक्षरों की बनावट वही है जो यहाँ दीवारों पर लिखे विज्ञापन में है। उन अक्षरों ने बवासीर को एक नया रूप दे दिया था, जिसके कारण आसपास की सभी चीज़ें बवासीर की मातहती में आ गई थी। काली पृष्ठभूमि में अखबार के पन्ने पर चमकता हुआ बवासीर दूर से ही आदमी को अपने में समेट लेता था। यहाँ तक कि सनीचर, जिसे बड़े बड़े अक्षर पढ़ने में भी आंतरिक कष्ट होता था, अखबार के पास खींच आया और उस पर निगाह गड़ाकर बैठ गया। बहुत देर तक गौर करने के बाद वह रंगनाथ से बोला, वही चीज़ है।
इसमें अभिमान की खनक थी। मतलब यह था कि शिवपालगंज की दीवारों पर चमकने वाले विज्ञापन कोई मामूली चीज़ नहीं है। ये बाहर अखबारों में छपते हैं और इस तरह जो शिवपालगंज में है, वही बाहर अखबारों में है। रंगनाथ तख्त पर बैठा रहा। उसके सामने अखबार का पन्ना तिरछा होकर पड़ा था। अमेरिका ने एक नया उपग्रह छोड़ा था। पाकिस्तान भारत सीमा पर गोलियाँ चल रही थी। गेहूँ की कमी के कारण राज्यों का कोटा कम किया जाने वाला था। सुरक्षा समिति में दक्षिण अफ्रीका के कुछ मसलों पर बहस हो रही थी। इन सब अबाबीलों को अपने पंजे में किसी दैत्याकार बाज की तरह दबाकर वह काला सफ़ेद विज्ञापन अपने तिरछे हरफ में चीख रहा था, बवासीर बवासीर। इस विज्ञापन के अखबार में छपते ही बवासीर शिवपालगंज और अंतर्राष्ट्रीय जगत के बीच संपर्क का एक सफल माध्यम बन चुकी थी। डाकुओं का आदेश था कि एक विशेष तिथि को विशेष स्थान पर जाकर रामाधीन की तरफ़ से रुपयों की एक थैली एकांत में रख दी जाए। डाका डालने की यह पद्धति आज भी देश के कुछ हिस्सों में काफ़ी लोकप्रिय है, पर वास्तव में है यह मध्यकालीन ही, क्योंकि इसके लिए चांदी या गिलट के रुपए और थैली का होना आवश्यक है, जबकि आजकल रुपया नोटों की शक्ल में दिया जा सकता है और पाँच हज़ार रुपये प्रेम पत्र की तरह किसी लिफाफे में भी आ सकते हैं। ज़रूरत पड़ने पर चेक से भी रुपए का भुगतान किया जा सकता है। इन कारणों से परसों रात अमुक टीले पर पाँच हज़ार रुपये की एक थैली रखकर चुपचाप चले जाओ। यह आदेश मानने में व्यवहारिक कठिनाइयाँ हो सकती हैं। टीले पर छोड़ा हुआ नोटों का लिफाफा हवा में उड़ सकता है, चेक जाली हो सकता है। संक्षेप में, जैसे कला, साहित्य, प्रशासन, शिक्षा आदि के क्षेत्रों में, वैसे ही डकैती के क्षेत्र में भी मध्यकालीन पद्धतियों को आधुनिक युग में लागू करने से व्यवहारिक कठिनाइयाँ पैदा हो सकती हैं। जो भी हो, डकैती ने इन बातों पर विचार नहीं किया था, क्योंकि रामाधीन के यहाँ डाके की चिट्ठी भेजने वाले असली डकैत नहीं थे। उन दिनों गाँव सभा और कॉलेज की राजनीति को लेकर रामाधीन, भीखम खेड़वी और वैद्य जी में कुछ तनातनी हो गई थी। अगर शहर होता और राजनीति ऊँचे दर्जे की होती तो ऐसे मौके पर रामाधीन के खिलाफ किसी महिला की तरफ़ से पुलिस में यह रिपोर्ट आ गई होती कि इन्होंने उसका शील भंग करने की सक्रिय चेष्टा की, पर महिला के सक्रिय विरोध के कारण वे कुछ कर नहीं पाए और वह अपना शील समूचा का समूचा लिए हुए सीधे थाने तक आ गई।
पर यह देहात था, जहाँ अभी महिलाओं के शील भंग को राजनीतिक युद्ध में हैंड ग्रेनेड की मान्यता नहीं मिली थी। इसलिए वहाँ कुछ पुरानी तरकीबों का ही प्रयोग किया गया था और बाबू रामाधीन के ऊपर डाकुओं का संकट पैदा करके उन्हें कुछ दिन तिल मिलाने के लिए छोड़ दिया गया था। पुलिस, रामाधीन भीखम खेड़वी और वैद्य जी का पूरा गिरोह, ये सभी जानते थे कि डाके की चिट्ठी फर्जी है। ऐसी चिट्ठियाँ कई बार कई लोगों के पास आ चुकी थी। इसलिए रामाधीन पर यह मजबूरी नहीं थी कि वह नियत तिथि और समय पर रुपए के साथ टीले पर पहुँच ही जाए। चिट्ठी फर्जी ना होती, तब भी रामाधीन शायद चुपचाप रुपया दे देने के मुकाबले घर पर डाका डलवा लेना ज़्यादा अच्छा समझते। पर चूँकि रिपोर्ट थाने पर दर्ज हो गई थी, इसलिए पुलिस अपनी ओर से कुछ करने के लिए मजबूर थी। उस दिन टीले से लेकर गाँव तक का स्टेज पुलिस के लिए समर्पित कर दिया गया और उसमें वे डाकू डाकू का खेल खेलते रहे। टीले पर तो एक थाना का थाना ही खुल गया। उन्होंने आसपास के उसर, बंजर, जंगल, खेत खलियान सभी कुछ छान डाले, पर डाकुओं का कहीं निशान नहीं मिला। टीले के पास उन्होंने पेड़ों की टहनियाँ हिलाकर, लोमड़ियों के बिलों में संगीने घुसेड़कर और सपाट जगहों को अपनी आँखों से हिप्नोटाइज करके इत्मीनान कर लिया कि वहाँ जो है वे डाकू नहीं हैं। वे क्रमशः चिड़ियाँ, लोमड़ियाँ और कीड़े मकोड़े हैं। रात को जब बड़े ज़ोर से कुछ प्राणी चिल्लाए तो पता चला कि वे भी डाकू नहीं, सियार हैं। और पड़ोस के बाग में जब दूसरे प्राणी बोले तो कुछ देर बाद समझ में आ गया कि वे कुछ नहीं, सिर्फ़ चमगादड़ हैं। उस रात डाकुओं और रामाधीन भीखम खेड़वी के बीच की कुश्ती बराबर पर छूटी, क्योंकि टीले पर न डाकू रुपया लेने के लिए आए और न रामाधीन देने के लिए गए। थाने के छोटे दरोगा को नौकरी में आए अभी थोड़े ही दिन हुए थे। टीले पर डाकुओं का पकड़ने का काम उन्हीं को सौंपा गया था, पर सब कुछ करने पर भी वे अपनी माँ को भेजी जाने वाली चिट्ठियों की अगली किस्त में ये लिखने लायक नहीं हुए कि माँ, डाकुओं ने मशीन गन तक का इस्तेमाल किया, पर इस भयंकर गोलीकांड में भी तेरे आशीर्वाद से तेरे बेटे का बाल तक बांका नहीं हुआ। वे रात को लगभग एक बजे टीले से उतरकर मैदान में आए और चूँकि सर्दी होने लगी थी और अंधेरा था और उन्हें अपनी नगरवासिनी प्रिया की याद आने लगी थी और चूँकि उन्होंने बीए में हिंदी साहित्य भी पढ़ा था, इन सब मिले जुले कारणों से उन्होंने धीरे धीरे कुछ गुनगुनाना शुरू कर दिया और आखिर में गाने लगे, हाय मेरा दिल, हाय मेरा दिल।
तीतर के दो आगे तीतर तीतर के दो पीछे तीतर वाली कहावत को चरितार्थ करते उनके आगे भी दो सिपाही थे और पीछे भी। दरोगा जी गाते रहे और सिपाही सोचते रहे कि कोई बात नहीं, कुछ दिनों में ठीक हो जाएँगे। मैदान पार करते करते दरोगा जी का गाना कुछ बुलंदी पर चढ़ गया और साबित करने लगा कि जो बात इतनी बेवकूफ़ी की है कि कहीं नहीं जा सकती, वह बड़े मज़े से गाई जा सकती है। सड़क पास आ गई थी। वहीं एक गड्ढे से अचानक आवाज़ आई, करफोन है सरफाला। दरोगा जी का हाथ अपने रिवाल्वर पर चला गया। सिपाहियों ने ठिठक कर राइफलें संभाली। तब तक गड्ढे ने दोबारा आवाज़ दी, करफोन है सरफाला। एक सिपाही ने दरोगा जी के कान में कहा, गोली चल सकती है, पेड़ के पीछे हो लिया जाए हुजूर। पेड़ उनके पास से लगभग पाँच गज की दूरी पर था। दरोगा जी ने सिपाही से फुसफुसा कर कहा, तुम लोग पेड़ों के पीछे हो जाओ, मैं देखता हूँ। इतना कहकर उन्होंने कहा, गड्ढे में कौन है? जो कोई भी हो बाहर आ जाओ। फिर एक सिनेमा में देखे दृश्य को याद करके उन्होंने बात जोड़ी, तुम लोग घिर गए हो, तुम आधे मिनट में बाहर न आए तो गोली चला दी जाएगी। गड्ढे में थोड़ी देर खामोशी रही, फिर आवाज़ आई, मर फर गरफे सरफाले गरफोली चर फलाने वाले। प्रत्येक भारतीय जो अपना घर छोड़कर बाहर निकलता है, भाषा के मामले में पत्थर हो जाता है। इतनी तरह की बोलियाँ उसके कानों में पड़ती हैं कि बाद में हारकर वह सोचना ही छोड़ देता है कि यह नेपाली है या गुजराती। पर इस भाषा ने दरोगा जी को चौकन्ना बना दिया और वे सोचने लगे कि क्या मामला है। इतना तो समझ में आता है कि इसमें कोई गाली है, पर यह क्यों नहीं समझ में आता कि यह कौन सी बोली है। इसके बाद ही जहाँ बात समझ के बाहर होती है, वहीं गोली चलती है। इस अंतर्राष्ट्रीय सिद्धांत का शिवपालगंज में प्रयोग करते हुए दरोगा जी ने रिवॉल्वर तान लिया और कड़क कर बोले, गड्ढे से बाहर आ जाओ, नहीं तो मैं गोली चलाता हूँ। पर गोली चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। एक सिपाही ने पेड़ के पीछे से निकलकर कहा, गोली मत चलाइए हुजूर, यह जोगनथवा है, पीकर गड्ढे में पड़ा है। सिपाही लोग उत्साह से गड्ढे को घेर कर खड़े हो गए। दरोगा जी ने कहा, कौन जोगनथवा? एक पुराने सिपाही ने तजुर्बे के साथ कहना शुरू किया, यह श्री रामनाथ का पुत्र जोगनाथ है, अकेला आदमी है, दारू ज़्यादा पीता है।
लोगों ने जोगनाथ को उठाकर उसके पैरों पर खड़ा किया, पर जो खुद अपने पैरों पर खड़ा नहीं होना चाहता, उसे दूसरे कहाँ तक खड़ा करते रहेंगे? इसीलिए वह लड़खड़ाकर एक बार फिर गिरने को हुआ। बीच में रोका गया और अंत में गड्ढे के ऊपर आकर परमहंसों की तरह बैठ गया। बैठकर जब उसने आंखें मिला मिलाकर हाथ हिलाकर चमगादड़ों और शियारों की कुछ आवाज़ें गले से निकालकर अपने को मानवीय स्तर पर बात करने लायक बनाया तो उसके मुंह से फिर वही शब्द निकले, खाफोन सरफाला। दरोगा जी ने पूछा, ये बोली कौन सी है? एक सिपाही ने कहा, बोली ही से तो हमने पहचाना कि जोगनाथ है। वह सरफरी बोली बोलता है, इस वक्त होश में नहीं है, इसलिए गाली बक रहा है। दरोगा जी शायद गाली देने के प्रति जोगनाथ की इस निष्ठा से बहुत प्रभावित हुए कि वह बेहोशी की हालत में भी कम से कम इतना तो कर ही रहा है। उन्होंने उसकी गर्दन जोर से हिलाई और पकड़कर बोले, होश में आ। पर जोगनाथ ने होश में आने से इनकार कर दिया। सिर्फ इतना कहा, सरफाले। सिपाही हंसने लगे। जिसने उसे पहले पहचाना था उसने जोगनाथ के कान में चिल्लाकर कहा, जरफोगनाथ, हरफोश में अरफाओ। इसकी भी जोगनाथ पर कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई, पर दरोगा जी ने एकदम से सरफरी बोली सीख ली। उन्होंने मुस्कुरा कर कहा, यह साला हम लोगों को साला कह रहा है। उन्होंने उसे मारने के लिए अपना हाथ उठाया, पर एक सिपाही ने रोक लिया, कहा, जाने भी दे हुजूर। दरोगा जी को सिपाहियों का मानवतावादी दृष्टिकोण कुछ पसंद नहीं आ रहा था। उन्होंने अपना हाथ तो रोक लिया, पर आदेश देने के ढंग से कहा, इसे अपने साथ ले जाओ और हवालात में बंद कर दो। दफ़ा 109 जाब्ता फौजदारी लगा देना। एक सिपाही ने कहा, यह नहीं हो पाएगा हुजूर, यह यहीं का रहने वाला है। दीवारों पर इश्तेहार रंगा करता है और बात बात पर सरफरी बोली बोलता है। वैसे बदमाश है, पर दिखाने के लिए कुछ काम तो करता ही है। वे लोग जोगनाथ को उठाकर उसे अपने पैरों पर चलने के लिए मजबूर करते हुए सड़क की ओर बढ़ने लगे। दरोगा जी ने कहा, शायद पीकर गाली बक रहा है, किसी न किसी जुर्म की दफा निकल आएगी। अभी चलकर इसे बंद कर दो, कल चालान कर दिया जाएगा। उस सिपाही ने कहा, हुजूर, बेमतलब झंझट में पड़ने से क्या फ़ायदा, अभी गांव चलकर इसे इसके घर में ढकेल आएंगे। इसे हवालात कैसे भेजा जा सकता है, वैद्य जी का आदमी है। दरोगा जी नौकरी में नए थे, पर सिपाहियों का मानवतावादी दृष्टिकोण अब वे एकदम समझ गए थे। भाग नंबर नौ।
कोऑपरेटिव यूनियन का गबन बड़े ही सीधे साधे ढंग से हुआ था। सैकड़ों की संख्या में रोज होते रहने वाले गबनों की अपेक्षा इसका यही सौंदर्य था कि यह शुद्ध गबन था। इसमें ज़्यादा घुमाव फिराव ना था, ना इसमें जाली दस्तखतों की ज़रूरत पड़ी थी, ना फर्जी हिसाब बनाया गया था, ना नकली बिल पर रुपया निकाला गया था। ऐसा गबन करने और ऐसे गबन को समझने के लिए किसी टेक्निकल योग्यता की नहीं, केवल इच्छा शक्ति की ज़रूरत थी। कोऑपरेटिव यूनियन का एक बीज गोदाम था जिसमें गेहूँ भरा हुआ था। एक दिन यूनियन का सुपरवाइजर राम स्वरूप दो ट्रक साथ में लेकर बीज गोदाम पर आया। ट्रकों पर गेहूँ के बोरे लाद लिए गए और दूर से देखने वाले लोगों ने समझा कि यह तो कोऑपरेटिव में रोज होता ही रहता है। उन्हें पड़ोस के दूसरे बीज गोदाम में पहुँचाने के लिए रामस्वरूप खुद एक ड्राइवर के बगल में बैठ गया और ट्रक चल पड़े। सड़क से एक जगह कच्चे रास्ते पर मुड़ जाने से पाँच मील आगे दूसरा बीज गोदाम मिल जाता, पर ट्रक उस जगह नहीं मुड़े, वे सीधे चले गए। यहीं से गबन शुरू हो गया। ट्रक सीधे शहर की गल्ला मंडी में पहुँच गए। वहाँ गेहूँ के बोरे उतारकर दोनों ट्रक गबन के बारे में सब कुछ भूल गए और दूसरे दिन आसपास के क्षेत्र में पूर्ववत कोयला और लकड़ी ढोने लगे। रामस्वरूप का उसके बाद काफ़ी दिन तक पता नहीं चला और लोगों ने विश्वास कर लिया कि गेहूँ बेचकर कई हजार रुपए जेब में भरकर वह मुंबई की ओर भाग गया है। ये पूरी घटना स्थानीय थाने में गबन की एक रिपोर्ट की शक्ल में आ गई और बकौल वैद्य जी के कांटा सा निकल गया। पर यूनियन के एक डायरेक्टर ने कल शहर जाकर एक ऐसा दृश्य देखा जिससे पता चला कि रामस्वरूप ने वे रुपए खर्च करने के लिए मुंबई को नहीं, अपने इलाके के शहर को ही प्राथमिकता दी है। डायरेक्टर साहब यूँ ही सिर्फ शहर देखने के मतलब से शहर देखने गए थे। इन अवसरों पर और कार्यक्रमों के साथ उनका कम से कम एक स्थायी कार्यक्रम होता था। किसी पार्क में पहुँचना, किसी पेड़ के नीचे बेंच पर बैठना, लैया चना चबाना, रंगीन फूलों और लड़कियों को ध्यानपूर्वक देखना और किसी कम उम्र के छोकरे से सिर पर तेल मालिश कराना। जब वे इस कार्यक्रम की आखिरी मद पर पहुँचे तो एक घटना हुई। वे उस समय पेड़ के नीचे बेंच पर बैठे थे। उनकी आँखें मुंदी हुई थी और उनके सिर पर छोकरे की पतली और मुलायम उंगलियाँ तिड़ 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 की आवाज़ निकाल रही थी। लड़का उल्लास के साथ उनके बालों पर तबले के कुछ टेढ़े मेढ़े बोल निकाल रहा था।
और वे आँखें मूंदे अफसोस के साथ सोच रहे थे कि शायद वह तेल मालिश का कार्यक्रम जल्द ही खत्म कर देगा। एक बार उन्होंने आँख खोलकर पीछे की ओर गर्दन घुमाने की कोशिश की, पर तेल मालिश का असर उसमें इतनी अफसरी आ गई थी कि वह घूमी ही नहीं। अतः उन्होंने लड़के का मुँह तो नहीं देखा, जो कुछ सामने था उसे ही देखकर संतोष करना चाहा। उन्होंने देखा सामने एक पेड़ था और उसके नीचे बेंच पर रामस्वरूप सुपरवाइजर बैठा था। वह भी एक लड़के से सिर पर तेल मालिश करा रहा था और तिड़ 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 की सुखपूर्ण अनुभूति में खोया हुआ था। दोनों पक्ष उस समय परमहंसों के भाव से अपने अपने जगत में तल्लीन थे। शांतिपूर्ण सह अस्तित्व के लिए यह आदर्श स्थिति थी। अतः उन्होंने एक दूसरे के मामले में हस्तक्षेप नहीं किया। लगभग पंद्रह मिनट वे अपनी अपनी बेंच पर अच्छे पड़ोसियों की तरह बैठे हुए एक दूसरे को देखकर भी अनदेखा करते रहे। फिर देह तोड़कर दोनों पक्ष उठ खड़े हुए और अपने अपने मालिशकर्ता को यथोचित परिश्रमिक देकर उन्हें दोबारा वहीं मिलने के लिए प्रोत्साहित करके पंचशील के सिद्धांतों के अनुसार वे अपने अपने रास्ते लग गए। शिवपालगंज की ओर लौटते समय डायरेक्टर को जान पड़ने लगा कि मालिश के सुख के पीछे उन्होंने कोऑपरेटिव आंदोलन के साथ विश्वासघात किया है। उन्हें याद आया कि रामस्वरूप फरार है और पुलिस उसकी तलाश में है। अगर वे रामस्वरूप को पकड़वा दें तो गबन का मुकदमा चल निकलता। शायद उनका नाम अखबार में भी छपता। ये सब सोचकर वे दुखी हुए। उनकी आत्मा उनको कुरेदने लगी। अतः वापस आते ही आत्मा के संतोष के लिए वे वैद्य जी से मिले और हिंगवाष्टक चूर्ण की एक पुड़िया फाँक कर उनसे बोले, मुझे आज पार्क में ऐसा आदमी दिखाई दिया जो बिल्कुल रामस्वरूप जैसा था। वैद्य जी ने कहा, होगा, कुछ आदमियों की आकृतियाँ एक सी होती हैं। डायरेक्टर को लगा कि इतने से उनकी आत्मा उनका पीछा न छोड़ेगी। थोड़ी देर इधर उधर देखकर उन्होंने कहा, मैंने तभी सोचा था कि हो न हो यह रामस्वरूप ही है। वैद्य जी ने डायरेक्टर पर अपनी आँखें गड़ा दी। उन्होंने फिर कहा, रामस्वरूप ही था। मैंने सोचा कि यह साला यहाँ क्या कर रहा है, मालिश करा रहा था। तुम वहाँ क्या कर रहे थे? डायरेक्टर ने अनमने ढंग से कहा, मैं थक कर एक पेड़ के नीचे आराम कर रहा था। वैद्य जी ने कहा, उसी समय पुलिस को सूचना देनी थी। डायरेक्टर थोड़ी देर सोचते रहे, फिर सोच समझकर बोले, मैंने सोचा कहीं रामस्वरूप ये जान न जाए कि उसे देख लिया गया है, इसलिए पुलिस को इतला नहीं की। गबन का अभियुक्त बम्बई में नहीं, बल्कि पंद्रह मील की दूरी पर ही है और तेल मालिश कराने के लिए उसका सिर अब भी कंधों पर सही सलामत रखा है। इस सूचना ने वैद्य जी को उलझन में डाल दिया। डायरेक्टरों की बैठक बुलाना जरूरी हो गया।
पूरी बात उन्होंने खाली पेट सुनी थी। उसे भंग पीकर भी सुना जा सके, इसलिए बैठक का समय सायंकाल के लिए रखा गया। शनिचर पृथ्वी पर वैद्य जी को एकमात्र आदमी और स्वर्ग में हनुमान जी को एकमात्र देवता मानता था और दोनों से अलग अलग प्रभावित था। हनुमान जी सिर्फ़ लंगोटा लगाते हैं। इस हिसाब से शनिचर भी सिर्फ़ अंडरवियर से काम चलाता था। जिस्म पर बनियान वह तभी पहनता जब उसे सज धज कर कहीं के लिए निकलना होता। यह तो हुआ हनुमान जी का प्रभाव। वैद्य जी के प्रभाव से वह किसी भी राह चलते आदमी पर कुत्ते की तरह भौंक सकता था, पर वैद्य जी के घर का कोई कुत्ता भी हो तो उसके सामने वह अपनी दुम हिलाने लगता था। ये दूसरी बात है कि वैद्य जी के घर पर कुत्ता नहीं था और शनिचर के दुम नहीं थी। उसे शहर की हर चीज़ में और इसलिए रंगनाथ में काफ़ी दिलचस्पी थी। जब रंगनाथ दरवाजे पर होता, शनिचर भी उसके आसपास देखा जा सकता था। आज भी यही हुआ। वैद्य जी कोऑपरेटिव यूनियन की बैठक में गए थे। दरवाजे पर सिर्फ़ रंगनाथ और शनिचर थे। सूरज डूबने लगा था और जाड़े की शाम के साथ हर घर से उठने वाला कसैला धुआँ मकानों के ऊपर लटक गया था। कोई रास्ते पर खट खट करता हुआ निकला। किसी भी शारीरिक विकार के लिए हम भारतीयों के मन में जो सात्विक घृणा होती है, उसे थूक कर बाहर निकालते हुए शनिचर ने कहा, लंगड़वा जा रहा है साला। कहकर वह उछलता हुआ बाहर चबूतरे पर आ गया और वह मेंढक की तरह बैठ गया। रंगनाथ ने पुकार कर कहा, लंगड़ हो क्या? वह कुछ आगे निकल गया था। आवाज़ सुनकर वह वहीं रुक गया और पीछे मुड़कर देखते हुए बोला हाँ बापू, लंगड़ ही हूँ। मिल गई नकल? रंगनाथ के इस सवाल का जवाब शनिचर ने दिया, नकल नहीं, इन्हें मिलेगा सिकहर। सिकहर रस्सी का बुना हुआ एक झोला होता है। अवध के देहातों में इसे छत से लटका देते हैं। प्राय उस पर दूध, दही आदि की हांडियाँ रखी जाती है। उसी में एक टांग लगाकर झूला करेंगे। लंगड़ पर इसका कोई असर नहीं पड़ा। वहीं से उसने पुकार कर कहा, नकल तो नहीं मिली बापू, आज नोटिस बोर्ड पर ऐतराज छपा है। क्या हुआ? फिर से फ़ीस कम पड़ गई क्या? फ़ीस नहीं बापू, वह अपनी बात को सुनाने के लिए चिल्ला रहा था। इस बार मुकदमे के पते में कुछ गलती है। प्रार्थी के दस्तखत गलत खाने में है। तारीख के ऊपर दो अंक एक में मिल गए हैं। एक जगह कुछ कटा है, उस पर दस्तखत नहीं है। बहुत गलती निकाली गई है।
रंगनाथ ने कहा, वे दफ्तर वाले बड़े शरारती हैं कैसी कैसी गलतियाँ निकालते हैं। जैसे गांधी जी अपनी प्रार्थना सभा में समझा रहे हों कि हमें अंग्रेज़ों से घृणा नहीं करनी चाहिए। उसी वजह पर लंगड़ ने सिर हिलाकर कहा, नहीं बापू, दफ्तर वाले तो अपना काम करते हैं। सारी गड़बड़ी अर्जी नवीस ने की है। विद्या का लोप हो रहा है। नए नए अर्जी नवीस गलत फलत लिख देते हैं। रंगनाथ ने मन में इतना तो मंजूर कर लिया कि विद्या का लोप हो रहा है, पर लंगड़ के बताए हुए कारण से वह सहमत नहीं हो सका। वह कुछ कहने जा रहा था, तब तक लंगड़ ने ज़ोर से कहा, कोई बात नहीं बापू, कल दरख्वास्त ठीक हो जाएगी। वह खट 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 करता चला गया। शनिचर ने कहा, जाने किस किस देश के बांगड़ू शिवपालगंज में इकट्ठा हो रहे हैं। रंगनाथ ने उसे समझाया, सब जगह ऐसा ही है, दिल्ली का भी यही हाल है। वह शनिचर को दिल्ली के किस्से सुनाने लगा। जैसे भारतीयों की बुद्धि अंग्रेज़ों की खिड़की से झाँक कर संसार का हालचाल देती है, वैसे ही शनिचर की बुद्धि रंगनाथ की खिड़की से झांकती हुई दिल्ली के हालचाल लेने लगी। दोनों कुछ देर उसी में अटके रहे। अंधेरा हो चला था, पर अभी हालत ऐसी नहीं थी कि आँख के सामने खड़े हुए आदमी और जानवर में तमीज़ न की जा सके। वैद्य जी की बैठक में एक लालटेन लटका दी गई। सामने रास्ते से तीन नौजवान ज़ोर ज़ोर से ठहाके लगाते हुए निकले। उनकी बातचीत किसी एक ऐसी घटना के बारे में होती रही जिसमें दोपहर, फंटूस, चकाचक, ताश और पैसे का ज़िक्र उसी बहुतायत से हुआ जो प्लानिंग कमीशन के अहलकारों में एवोल्यूशन, कोऑर्डिनेशन, डवटेलिंग या साहित्यकारों में परिप्रेक्ष्य, आयाम, युगबोध, संदर्भ आदि कहने में पाई जाती है। कुछ कहते कहते तीनों नौजवान बैठक के आगे जाकर खड़े हो गए। शनिचर ने कहा, बद्री भैया, इन जानवरों को कुश्ती लड़ना सिखाते हैं। समझ लो, बाघ के हाथ में बंदूक दे रहे हैं। वैसे ही सालों के मारे लोगों का रास्ता चलना मुश्किल है। दांव पेच सीख गए तो गाँव छोड़ देना होगा। अचानक नौजवानों ने एक विशेष प्रकार का ठहाका लगाया। सब वर्गों की हँसी और ठहाके अलग अलग होते हैं। काफ़ी हाउस में बैठे हुए साहित्यकारों का ठहाका कई जगहों से निकलता है। वह किसी के पेट की गहराई से निकलता है, किसी के गले से, किसी के मुँह से और उनमें से एक आध ऐसे भी रह जाते हैं जो सिर्फ़ सोचते हैं कि ठहाका लगाया क्यों गया है। डिनर के बाद काफ़ी पीते हुए छके हुए अफसरों का ठहाका दूसरी ही किस्म का होता है। वह ज़्यादातर पेट की बड़ी ही अंदरूनी गहराई से निकलता है। उस ठहाके के घनत्व का उनकी साधारण हँसी के साथ वही अनुपात बैठता है, जो उनकी आमदनी का उनकी तनख्वाह से होता है।
राजनीतिज्ञों का ठहाका सिर्फ़ मुँह के खोखल से निकलता है और उसके दो ही आयाम होते हैं, उनमें प्रायः गहराई नहीं होती। व्यापारियों का ठहाका होता ही नहीं और अगर होता भी है तो ऐसे सूक्ष्म और सांकेतिक रूप में कि पता लग जाता है ये इनकम टैक्स के डर से अपने ठहाके का स्टॉक बाहर नहीं निकालना चाहते। इन नौजवानों ने जो ठहाका लगाया था, वह सबसे अलग था। यह शोधों का ठहाका था, जो आदमी के गले से निकलता है, पर जान पड़ता है मुर्गों, गीदड़ों और घोड़ों के गले से निकला है। ठहाका सुनते ही शनिचर ने अधिकार भरी आवाज़ में कहा, यहाँ खड़े खड़े क्या उखाड़ रहे हो? जाओ, रास्ता नापो। नौजवान अपनी हँसी के पॉकेट बुक संस्करण प्रकाशित करते हुए अपना रास्ता नापने लगे। तब तक अंधेरे से एक औरत छम छम करती हुई निकली और लालटेन की धीमी रोशनी में लपलपाती हुई परछाई छोड़ती दूसरी ओर निकल गई। वह बड़बड़ाती जा रही थी, जिसका तात्पर्य था कि कल के छोकरे जो उसके सामने नंगे नंगे घुमा करते थे, आज उससे इश्कबाजी करने चले हैं। सारे मोहल्ले को यह समाचार देकर कि लड़के उसे छेड़ते हैं और वह अब भी छेड़ने लायक है। वह औरत वहीं अंधेरे में गायब हो गई। शनिचर ने रंगनाथ से कहा, न जाने वह काना इस कुतिया को कहाँ से घसीट लाया है। जब निकलती है तो कोई न कोई इसे छेड़ ही देता है। काना से पंडित राधेलाल का अभिप्राय था। उनकी एक आँख दूसरी से छोटी थी और इसी से गंझे उनको काना कहने लगे थे। यह हमारी प्राचीन परंपरा है। वैसे तो हमारी हर बात प्राचीन परंपरा है कि लोग बाहर जाते हैं और जरा जरा सी बात पर शादी कर बैठते हैं। अर्जुन के साथ चित्रांगदा आदि को लेकर यही हुआ था। यही भारतवर्ष के प्रवर्तक भारत के पिता दुष्यंत के साथ हुआ था। यही ट्रिनिडाड और टोबैगो, बर्मा और बैंकॉक जाने वालों के साथ होता था। यही अमेरिका और यूरोप जाने वालों के साथ हो रहा है और यही पंडित राधेलाल के साथ हुआ। अर्थात अपने मोहल्ले में रहते हुए जो बिरादरी के एक इंच भी बाहर जाकर शादी करने की कल्पना मात्र से बेहोश हो जाते हैं, वे भी अपने क्षेत्र से बाहर निकलते ही शादी के मामले में शेर हो जाते हैं। अपने मोहल्ले में देवदास पार्वती से शादी नहीं कर सका और एक समूची पीढ़ी को कई वर्षों तक रोने का मसाला दे गया था। उसे विलायत भेज दिया जाता तो वह निश्चय ही बिना हिचक किसी गोरी औरत से शादी कर लेता। बाहर निकलते ही हम लोग प्राय पहला काम यह करते हैं कि किसी से शादी कर डालते हैं और फिर सोचना शुरू करते हैं कि हम यहाँ क्या करने आए थे। तो पंडित राधेलाल ने भी सुना जाता है एक बार पूरब जाकर कुछ करना चाहा था, पर एक महीने में ही वे इस कुतिया से शादी करके शिवपालगंज वापस लौट आए।
किसी पूर्वी ज़िले की एक शक्कर मिल में एक बार पंडित राधेलाल को नौकरी मिलने की संभावना नज़र आई। नौकरी चौकीदारी की थी। वे वहाँ जाकर एक दूसरे चौकीदार के साथ रुक गए। तब पंडित राधेलाल की शादी नहीं हुई थी और उनके जीवन की सबसे बड़ी समस्या यह थी कि औरत के हाथ का खाना नहीं मिलता। उनके साथी चौकीदार की बीबी ने कुछ दिनों के लिए इस समस्या को सुलझा दिया। वहाँ रहते हुए वह उनका बनाया हुआ खाना खाने लगे। और जैसी कि एक जगत प्रसिद्ध कहावत है, स्त्री पेट के रास्ते आदमी के हृदय पर कब्जा करती है। उसने पंडित राधेलाल के पेट में सुरंग लगा दी और हृदय की ओर बढ़ने लगी। उन्हें उसका बनाया हुआ खाना कुछ ऐसा पसंद आया और वह खुद अपनी बनाई हुई सुरंग में इस तरह फंस गई कि महीने भर के भीतर ही वे उसे अपना खाना बनाने के लिए शिवपालगंज ले आए। चलते चलते उसके घर से ही उन्होंने साल दो साल के लिए खाने का इंतज़ाम भी साथ में ले लिया। इस घटना के बाद मिल के क्षेत्र के लोगों ने सोचा कि पंडित राधेलाल का साथी चौकीदार उल्लू है। शिवपालगंज में गंजों ने सोचा कि राधेलाल मर्द का बच्चा है। अब तक उस क्षेत्र में पंडित राधेलाल की प्रतिष्ठा कभी न उखड़ने वाले गवाह के रूप में थी। अब वे कभी न चूकने वाले मर्द के रूप में भी विख्यात हो गए। वैसे कभी न उखड़ने वाले गवाह की ख्याति ही पंडित राधेलाल की जीविका का साधन थी। वे निरक्षरता और साक्षरता की सीमा पर रहते थे और ज़रूरत पड़ने पर अदालतों में दस्तखत कर लेता हूँ, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, इनमें से कोई भी बयान दे सकते थे। पर दीवानी और फौजदारी कानूनों का उन्हें इतना ज्ञान सहज रूप में मिल गया था कि वे किसी भी मुकदमे में गवाह की हैसियत से बयान दे सकते थे और जिरह में अब तक उन्हें कोई भी वकील उखाड़ नहीं पाया था। जिस तरह कोई भी जज अपने सामने के किसी भी मुकदमे का फैसला दे सकता है, कोई भी वकील किसी भी मुकदमे की वकालत कर सकता है, वैसे ही पंडित राधेलाल किसी भी मामले के चश्मदीद गवाह बन सकते थे। संक्षेप में मुकदमेबाजी की जंजीर में वे भी जज, वकील, पेशकर आदि की तरह एक अनिवार्य कड़ी थे और जिस अंग्रेज़ी कानून की मोटर पर चढ़कर हम बड़े गौरव के साथ रूल ऑफ़ लॉ की घोषणा करते हुए निकलते हैं, उसके पहिए में वे टाई राड की तरह बंधे हुए उसे मनमाने ढंग से मोड़ते चलते थे। एक बार इजलास में खड़े होकर जैसे ही वे शपथ लेते, गंगा कसम, भगवान कसम, सच सच कहेंगे, वैसे ही विरोधी पक्ष से लेकर मजिस्ट्रेट तक समझ जाते कि अब यह सच नहीं बोल सकता। पर ऐसा समझना बिल्कुल बेकार था, क्योंकि फैसला समझ से नहीं, कानून से होता है और पंडित राधेलाल की बात समझने में चाहे जैसी लगे, कानून पर खरी उतरती थी।
पंडित राधेलाल की जो भी प्रतिष्ठा रही हो, उनकी प्रेयसी की स्थिति बिल्कुल साफ़ थी। वह भाग कर आई थी, इसलिए कुतिया थी। लोग उससे मज़ाक कर सकते थे और हमेशा ये समझकर चल सकते थे कि उसे मज़ाक अच्छा लगता है। यह शिवपालगंज के नौजवानों का सौभाग्य था कि कुतिया ने भी उनको निराश नहीं किया। उसे सचमुच ही मज़ाक अच्छा लगता था और इसी से मज़ाक होने पर छूटते ही गाली देती थी, जो कि गंजों में आत्माभिव्यक्ति का बड़ा जनप्रिय तरीका माना जाता था। शनिचर रंगनाथ को पंडित राधेलाल का किस्सा बड़े ही नाटकीय ढंग से सुना रहा था। तभी उन तीनों नौजवानों में से एक बैठक के दरवाजे पर आकर खड़ा हो गया। वह नंगे बदन था। उसके जिस्म पर अखाड़े की मिट्टी लगी हुई थी। लंगोटे की पट्टी कमर से पैरों तक हाथी की सूंड की तरह लटकी हुई थी। उन दिनों शिवपालगंज में लंगोटा पहनकर चलने वालों में यही फ़ैशन लोकप्रिय हो रहा था। शनिचर ने पूछा, क्या मामला है छोटे पहलवान? पहलवान ने शरीर के जोड़ों पर दांत खुजलाते हुए कहा, बद्री भैया आज अखाड़े में नहीं आए, कहाँ लपक गए? लपक कहाँ जाएँगे? इधर उधर कहीं होंगे। कहाँ होंगे? यूनियन का सुपरवाइजर गेहूँ लदवा कर भाग गया है, उसी की मीटिंग यूनियन में हो रही है, बद्री भी गए होंगे। पहलवान ने लापरवाही से चबूतरे पर थूक दिया। कहा, बद्री भैया मीटिंग में बैठकर क्या अंडा देंगे? सुपरवाइजर को पकड़कर एक धोबी पाट मारते, उसी में साला टे हो जाता, मीटिंग सीटिंग में क्या होगा? रंगनाथ को बात पसंद आ गई, बोला, क्या तुम्हारे यहाँ मीटिंग में अंडा दिया जाता है? पहलवान ने इधर से किसी सवाल की आशा नहीं की थी। उसने कहा, अंडा नहीं देंगे तो क्या बाल उखाड़ेंगे? सब मीटिंग में बैठकर रांडों की तरह फाए फाए करते हैं, काम धाम के वक्त खूंटा पकड़कर बैठ जाते हैं। रंगनाथ को हिंदी भाषा के इस रूप का विशेष ज्ञान न था। उसने मन में सोचा, लोग यूँ ही कहा करते हैं कि हमारी भाषा में सशक्त शब्दों की कमी है। यदि हिंदी के विद्वानों को छोटे पहलवान की तरह अखाड़े में चार महीने रखा जाए तो व्यक्तिगत असुविधा के बावजूद वे वहाँ की मिट्टी के जर्रे जर्रे से इस तरह के शब्दकोश निकालने लगेंगे। रंगनाथ ने अब छोटे पहलवान को आदर की निगाह से देखा। इत्मीनान से बात करने के मतलब से कहा, अंदर आ जाओ पहलवान, बाहर कौन गाज गिर रही है, हम यहीं चुर्रेट हैं। इतना कहकर छोटे पहलवान ने बातचीत में कुछ आत्मीयता दिखाई। पूछा, तुम्हारे क्या हाल है रंगनाथ गुरु?
रंगनाथ पहलवान से अपने बारे में ज़्यादा बात नहीं करना चाहता था। दोनों वक्त दूध बादाम पीने और कसरत करने की बात काफ़ी हाउसों में भले ही लोगों की उत्सुकता न जगाए, पर छोटे पहलवान के लिए यह विषय पूरी रात पार करने को काफ़ी था। रंगनाथ बोला, हम तो बिल्कुल फिट हैं पहलवान, अपने हाल बताओ। इस सुपरवाइज़र को गेहूँ बेचने की क्या ज़रूरत पड़ी? पहलवान ने फिर नफरत के साथ चबूतरे पर थूका, लंगोट की पट्टी को आगे खींचकर कसा और इस प्रकार असफल चेष्टा से यह शुभेच्छा प्रकट की कि वह नंगा नहीं है। इसके बाद अपने को रंगनाथ की समकक्षता में लाकर बोला, अरे गुरु, कहा है, तन पर नहीं लत्ता, पान खाएँ अलबत्ता। वही हाल था। लखनऊ में दिन रात फुट फेरी करता था तो बिना मसाले के फुट फेरी कैसी, गेहूँ तो बेचेगा ही। यह फुट फेरी क्या चीज़ है? पहलवान हंसा, फुट फेरी नहीं समझे? वह ससुरा बड़ा लासेबाज था, तो लासेबाजी कोई हँसी ठट्टा है? बड़ों बड़ों का गूदा निकल आता है। जमुनापुर की रियायत तक इसी में तिड़ी बीड़ी हो गई। देसी विश्वविद्यालयों के लड़के अंग्रेज़ी फ़िल्म देखने जाते हैं। अंग्रेज़ी बातचीत समझ में नहीं आती, फिर भी बेचारे मुस्कुराकर दिखाते रहते हैं कि वे सब समझ रहे हैं और फ़िल्म बड़ा मज़ेदार है। ना समझे के माहौल में रंगनाथ भी उसी तरह मुस्कुराता रहा। पहलवान कहता रहा, गुरु, इस रामस्वरूप सुपरवाइजर की नक्शेबाजी मैं पहले से देख रहा था। बद्री पहलवान से मैंने तभी कह दिया था कि उस्ताद, ये लखनऊ लासेबाजी की फिराक में जाता है। तब तो बद्री वस्ताज भी कहते रहे कि टाए टाए न कर छोड़ूं, साला आग खाएगा तो अंगार हगेगा। अब वह आग भी खा गया और गेहूँ की तिड़ी कर ले गया। पहले तो वैद महाराज भी छिपाए बैठे रहे, अब जब पानी का हगा उतर आया है तो सब यूनियन के दफ्तर में बैठकर पुसर पुसर कर रहे हैं। सुना है प्रस्ताव पास करेंगे। प्रस्ताव न पास करेंगे, पास करेंगे घंटा। गल्ला गोदाम का सब गल्ला तो रामस्वरूप निगल ले गया। अब जैसे प्रस्ताव पास करके ये उसका कुछ उखाड़ लेंगे। रंगनाथ ने कहा, बद्री से तुमने बेकार की बात की। वैद्य जी से अपना सुबह बताते तो वह तभी इस सुपरवाइजर को यहाँ से हटवा देते। अरे गुरु, मुँह न खुलवाओ, वैद्य जी तुम्हारे मामा हैं, पर हमारे कोई बाप नहीं लगते। सच्ची बात ठांस दूँगा तो कलेजे में कल्लाएगी। हाँ। शनिचर ने कहा, छोटू पहलवान, आज बहुत छान कर चले हो क्या? बड़ी रंगबाजी झाड़ रहे हो।
छोटे पहलवान बोले, रंगबाजी की बात नहीं बेटा, मेरा तो रोआ रोआ सुलग रहा है। जिस किसी की दुम उठाकर देखो, मादा ही नज़र आता है। वैद्य महाराज के हाल हमसे न कहलाओ। उनका खाता खुल गया तो भब्बक जैसा निकल आएगा, मूंदना भी मुश्किल हो जाएगा। यही रामस्वरूप रोज वैद्य जी के ही मुँह से मुँह डालकर तीन तेरह की बातें करता था और जब दो ठेला गेहूँ लदवा कर रफू चक्कर हो गया तो दो दिन से टिलटिला रहे हैं। हम भी यूनियन में हैं, कह रहे थे प्रस्ताव में चलकर हाथ उठा दो। हम बोले कि हमसे हाथ न उठवाओ महाराज, मैं हाथ उठाऊँगा तो लोग कांखने लगेंगे। हाँ, यही रामस्वरूप रोज शहर में घसड़ फसड़ करता घूमता है, उसे पकड़वा कर एक लखी इमारत में बंद कराते नहीं, कहते हैं कि प्रस्ताव कर लो। बद्री वस्ताद खुद बिलबिलाए हुए हैं, पर सगे बाप का मामला, यह जांग खोलो तो लाज और वह खोलो तो लाज। तब तक बैठक के सामने लोगों के आने की आवाज़ सुनाई दी। चबूतरे पर खद्दर की धोती कुर्ता, सदरी टोपी और चादर में भव्य मूर्ति वैद्य महाराज प्रकट हुए। उनके पीछे कई और चेले चपाड़े। बद्री पहलवान सबसे पीछे थे। चेहरा बिना तोबड़े की सहायता के ही तोबड़ा जैसा हो रहा था। उन्हें देखते ही छोटे ने कहा, वस्ताद, एक बड़ा फंटूस मामला है, बड़ी देर से बताने के लिए खड़ा हूँ। खड़े हो तो कौन पिघले जा रहे हो, क्या मामला है? कहकर बद्री पहलवान ने छोटे का स्वागत किया। गुरु शिष्य चबूतरे के दूसरे छोर पर बातचीत करने के लिए चले गए। वैद्य जी और चार पाँच आदमी अंदर आ गए। एक ने इत्मीनान की बड़ी लंबी सांस खींची, जो खत्म होते होते एक सिसकी में बदल गई। दूसरा तख्त पर बैठ गया और उसने इतने ज़ोर से जमाई ली कि पहले तो वह जमाई रही, पर आखिर में सीटी पर आकर खत्म हुई। वैद्य जी ने भी तकिए के सहारे बैठकर अपनी टोपी और कुर्ता इस अंदाज में तख्त के दूसरे छोर पर फेंका, जैसे कोई बड़ा गवैया एक लंबी तान लगा चुकने के बाद सम पर आ गया हो। ये स्पष्ट हो गया कि सभी लोग कोई बड़ा काम करके थकान उतारने की स्थिति में आ गए हैं। शनिचर बोला, महाराज, बहुत थकान आ गई हो तो एक बार फिर छनवा दूँ? वैद्य जी कुछ नहीं बोले। यूनियन के एक डायरेक्टर ने कहा, दोबारा तो वहीं यूनियन में छन चुकी है, बढ़िया माल, दूधिया, अब घर चलने का नंबर है। वैद्य जी कुछ देर पूर्ववत चुप बैठे हुए दूसरों की बातें सुनते रहे। ये आदत उन्होंने तभी से डाल ली थी जब से उन्होंने विश्वास हो गया था कि जो खुद कम खाता है दूसरों को ज़्यादा खिलाता है, खुद कम बोलता है दूसरों को ज़्यादा बोलने देता है, वही खुद कम बेवकूफ़ बनता है, दूसरे को ज़्यादा बेवकूफ़ बनाना है। फिर वे अचानक बोले, रंगनाथ तुम्हारी क्या राय है? जिस तरह बिना बात बताए हुए वैद्य जी ने राय मांगी थी, उसी तरह बिना बात समझे हुए रंगनाथ ने कहा, जी जो होता है अच्छा ही होता है।
वैद्य जी मूछों ही मूछों में मुस्कुराए, बोले, तुमने बहुत उचित कहा। बद्री प्रस्ताव के विरुद्ध था, पर बाद में वह भी चुप हो गया। प्रस्ताव एक मत से पास हो गया। जो हुआ अच्छा ही हुआ। रंगनाथ को अब ध्यान आया कि वह अपनी राय यूँ ही लुटा चुका है। उसने उत्सुकतापूर्वक पूछा, क्या प्रस्ताव किया आप लोगों ने? हम लोगों ने प्रस्ताव किया है कि सुपरवाइजर ने जो हमारी आठ हज़ार रुपये की हानि की है, उसकी पूर्ति के लिए सरकार अनुदान दे। रंगनाथ इस तर्क से लड़खड़ा गया। बोला, सरकार से क्या मतलब? गबन आपकी यूनियन के सुपरवाइजर ने किया और उसका हर्जाना सरकार दे? तो कौन देगा? सुपरवाइजर तो अलक्षित हो चुका है। हमने पुलिस में सूचना दे दी है। आगे सरकार का दायित्व है। हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। होता तो सुपरवाइजर को पकड़कर उससे गेहूँ का मूल्य वसूल लेते। अब जो करना है सरकार करे। या तो सरकार सुपरवाइजर को बंदी बनाकर हमारे सामने प्रस्तुत करे या कुछ और करे। जो भी हो, यदि सरकार चाहती है कि हमारी यूनियन जीवित रहे और उसके द्वारा जनता का कल्याण होता रहे तो उसे ही ये हर्जाना भरना पड़ेगा, अन्यथा ये यूनियन बैठ जाएगी। हमने अपना काम कर दिया, आगे का काम सरकार का है। उसकी अकर्मण्यता भी हम जानते हैं। वैद्य जी इतनी तर्कसंगत बातें कर रहे थे कि रंगनाथ का दिमाग चकरा गया। वे शासन की अकर्मण्यता, जनता का कल्याण, दायित्व आदि शब्द बार बार अपनी बात में ला रहे थे। रंगनाथ को यकीन हो गया कि नए जमाने में लोग जैसी भाषा समझते हैं, उसके मामा पुरानी पीढ़ी के होकर भी वैसी ही भाषा बोलना जानते हैं। बद्री पहलवान छोटे से बातचीत करके वापस आ गए थे। बोले, रामाधीन के यहाँ डाका तो नहीं पड़ा, पर इधर उधर चोरियाँ होने की खबरें आई हैं। वे अपने बाप के सामने प्राय अदब से बोलते थे। यह बात भी उन्होंने इस तरह से कही जैसे छोटे और उनके बीच की बात का यही निष्कर्ष था और उसे बताना उनका कर्तव्य था। वैद्य जी ने कहा, चोरी, डकैती सर्वत्र यही सुन पड़ता है। देश रसातल को जा रहा है। बद्री पहलवान ने इसे अनसुना करके, जैसे कोई हेल्थ इंस्पेक्टर हैजे से बचाव के उपाय बता रहा हो, जनसाधारण से कहा, पूरे गाँव में चोरी की चर्चा है, जागते हुए सोना चाहिए। शनिचर ने उछलकर अपना आसन बदला और पूछा, जागते हुए कैसे सोया जाता है पहलवान? बद्री ने सीधी आवाज़ में कहा, टिपिर टिपिर मत करो, मुझे आज मजाक अच्छा नहीं लग रहा है। चबूतरे पर जाकर अंधेरे में छोटे पहलवान के पास खड़े हो गए।